परमिशन दे दीजिए। तो दोस्तों आज करेंगे बुध के ऊपर हम चर्चा। लाल किताब में कुछ विद्वान कहते हैं बुध नहीं तो कुछ नहीं, ये आज साबित होगा। बुध दुर्गा माता, पक्का घर, खाना नंबर सात। अब मैं बोलूंगा बुध के लिए अच्छे घर और मंदे घर, लेकिन वही बात जो कल भी बोली थी, हर क्लास में बोलता हूं कि अच्छे कभी परमानेंट अच्छे नहीं है, बुरे कभी परमानेंट बुरे नहीं है। वो सब घर और ग्रह की कंडीशन के अनुसार हकीकत निकल के आती है। लेकिन अमूमन सामान्य शब्दों में बोल देता हूं, बुध के लिए एक दो चार पांच छह सात अच्छे हैं, दस भी अच्छा है। बुध के लिए तीन आठ नौ ग्यारह बारह मंदे कहे गए हैं। लेकिन हर जगह कंडीशन लगती है। बुध बारहवें घर में भी नेक असर दे देता है ग्रह कंडीशन के अनुसार, ये भी ध्यान कर लीजिए। बुध खाना नंबर तीन में भी अच्छा असर देते हुए देखा गया है, सिर्फ मंदा नहीं होता। मेरा भी बुध तीन है, सोया हुआ हो, और जबकि मैं तो मंदा बोल रहा हूं तीन में, इस बात को समझिए। तो जब भी मैं ये बोलूं या किताब में आप पढ़ो मंदे और नेक घर पढ़ो या ना पढ़ो एक ही बात है, आप कंडीशन पे नजर रखिएगा, कंडीशन बताएंगी। रंग हरा, बुध का दुश्मन ग्रह चंद्रमा, बुध का दुश्मन ग्रह चंद्रमा और बुध के मित्र ग्रह सूरज, शुक्र, राहु। ऊंच ग्रह छह, बुध के लिए ऊंच घर छह, बुध के लिए नीच घर बारह। बुध की बीमारियां नसों नाड़ियों की, दांतों की। समय शाम चार से, वैसे छह बोला जाता है, लेकिन आप इस पे गौर करेंगे लगभग चार बजे से शाम से सूरज अस्त तक, ये दस बीस मिनट आगे पीछे भी हो सकता है गर्मी सर्दी के हिसाब से, ये भी ध्यान करिए। दिन बुधवार, मसनूई बृहस्पति राहु। बुध प्रधान जो जातक होते हैं उनकी कुछ क्वालिटी होती है, इन पे गौर करिएगा। इसलिए बोल रहा हूं कि मैंने इन चीजों पे बहुत ज्यादा काम नहीं किया, लेकिन मुझे मालूम है आप में से अगर कोई मेरा एक दो भाई एक दो बहन अगर इन चीजों को पकड़ने लग जाएंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। मैंने बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिसपे काम नहीं किया है अभी तक, मैं सत्य बोल रहा हूँ, लेकिन बहुत सारी चीजों पे जिन पे काम किया है उन पे बड़ी शिद्दत से किया है। इसलिए बोल रहा हूं बुध प्रधान जातक कबूतर जैसी आंखों वाला, डरपोक, ऐसे व्यक्ति की चाल धीमी, बल्कि जब बिल्ली धीरे धीरे चलती है ना, वैसी चाल होगी। बुध मजबूत वाला व्यक्ति, बुध प्रबल वाला, या यूं समझ लो बुध प्रधान व्यक्ति, जिसे बिल्ली दौड़ती हुई नहीं, कूदती हुई नहीं, जब धीरे धीरे बिल्ली चल रही हो, ऐसी चाल। लड़कियों की तरह भी हो सकती है अगर मर्द हो तो, ये भी ध्यान कर लेना चाल। और लड़कियों की तरह बोलने वाला, लेकिन आकर्षक तरीके से, लड़कियों की तरह बोलने वाला, जिसकी मतलब उसकी जबान में मिठास महसूस हो। जैसे मर्द के लिए लड़कियों की आवाज बड़ी खूबसूरत होती है, कोई अन्यथा में मत लेना, एक सिंपल सी बात कह रहा हूं, उस तरह की आकर्षक। बुध प्रधान व्यक्ति के दांत अच्छे होंगे, चमकदार होंगे, कैविटी वगैरह नहीं होगी, क्योंकि बुध की बीमारी में क्या है, दांत। बुध भी एक प्रकार से बहरूपिया और नकलची, कोई भी रूप धारण कर सकने की, होठों पे जीभ फेरने की आदत। मैंने सबसे पहले यही बोला था, इस बात को ध्यान करिए। होठों पे जीभ फेरने की आदत, बातों के महल खड़ने की, खड़े कर देने की आदत, बातों बातों में महल, लेकिन बकवासी नहीं, गप्पी नहीं, ये भी ध्यान करिए। खड़े खड़े बातों बातों में महल खड़े कर देगा, लेकिन बकवास में नहीं, गप में नहीं, मतलब वो अपना फायदा निकालने के लिए, बातों बातों में अपना फायदा निकालने की ताकत बुध प्रधान व्यक्ति, बुध नेक, ऐसे समझ लीजिए। इसीलिए मैंने कहा गप्पी ना होगा, बकवासी ना होगा, हर एक को अपने प्रभाव में ले लेने वाला, यानी कि प्रभावित कर देने का गुण बुध का है, और अपनी तरफ मिला ले, जुबान का चस्का, खुराक थोड़ी ज्यादा, खाना पीना मतलब भोजन की मात्रा। एक इसकी प्रॉब्लम भी है कि शुक्र बड़ी खूबसूरती पे मर मिटे, शुक्र के ये गुण है। बुध का गुण ये है कि कम खूबसूरती पे, ज्यादा खूबसूरती ना हो, कम खूबसूरती पे भी मर मिटेगा। कम खूबसूरती, बहुत ज्यादा नहीं, कम पे भी, मतलब ज्यादा जांच परख नहीं करेगा, इस तरीके से समझ लीजिए। अंगूठा लंबा, और उंगलियों के जोड़ उभरे हुए, उभरे हुए का मतलब बाहर को निकले हुए उंगलियों के जोड़, थोड़े मोटे होंगे उंगलियों के जोड़, ऐसे समझिए, बाहर को निकले हुए, थोड़े एक्स्ट्रा और लोगों से। और जो बुध का पर्वत होता है वो हमारी छोटी उंगली, कनिष्ठा बोलते हैं जिसे, उसके नीचे होता है। बुध प्रधान होगा तो ये भी समझ जाइए बुध अच्छा होगा। बुध प्रधान व्यक्ति का ये जो छोटी उंगली है, ये वाली छोटी उंगली, ये जो हिस्सा होगा उभरा हुआ और थोड़ा बाहर को निकला हुआ होगा, छोटी उंगली, छोटी उंगली वाला हिस्सा, ये वाला सबसे छोटी उंगली, कनिष्ठा उंगली जिसे बोलते हैं, वो बुध की उंगली है, उसके नीचे बुध का पर्वत होता है। बुध प्रधान व्यक्ति की एक और आदत होती है, किसी भी बात में कोई भी मतलब विचार हो, कोई बात हो या कोई कर्म हो, उसकी तह तक जाने की कोशिश, गहराई में, जड़ तक, कारण निकालने, मतलब क्या कारण है ये अच्छी है या क्या कारण है ये बुरी चीज है, गहराई तक सोच समझ के उसमें गहराई तक जाने की क्षमता, ये बुध की निशानी होगी। प्रबल बुध, मजबूत बुध प्रधान व्यक्ति की, या यूँ समझ लो किसी भी बात या किसी भी घटना की गहराई में जाने की बड़ी और मजबूत इच्छा शक्ति बुध प्रधान व्यक्ति की। सट्टा, लॉटरी, शेयर बाजार, ये सब बुध से संबंधित हैं। अब नेचुरल है कि बुध अच्छा होगा तो, अब जैसे बुध तीन, बुध आठ, बुध नौ, बुध बारह, और दूसरी कंडीशन से भी अच्छा ना हो और वो सट्टा बाजार, लॉटरी, शेयर मार्केट में, कमोडिटी में चला जाए, बेचारा बट्टे खाते लग जाएगा, नुकसान उठा के जेब लुटवा के बैठ जाएगा, बैंक बैलेंस खाली करके। अच्छा हो तो ठीक है। शिल्प कला, दस्तकारी बुध के हुनर है। और बुध का प्रभाव गर्दन और कंधों पर विशेष रूप से होता है, हमारी गर्दन और कंधों पे। अगर हम चौ पैंतीस साल उम्र में देखें तो बुध का संबंध चौंतीस और पैंतीस साल से जुड़ता है।
या यूं समझ लें कि बुध आपके टेवे में जैसा भी कैसा भी बैठा है, अच्छा या बुरा, वो चौंतीस और पैंतीस साल में जरूर बोलेगा। इसको ऐसे भी समझ लीजिए। एक और सूत्र होता है, वो बुध के अलावा सभी ग्रहों को बोल देता हूं, जो भी ग्रह कभी भी खाना नंबर एक में आए वो भी बोलेगा। ये भी एक क्वालिटी है सभी ग्रहों की है, क्योंकि उसको राजा बनने का मौका मिलता है उस साल, और राजा बनते ही वो अपने दुश्मनों को पहले निपटाता है और मित्रों को आगे बढ़ाता है। इस बात को ध्यान करिए। लेकिन एक और बात भी ध्यान करिए, ऊंच का ग्रह अगर राजा बने या ऊंच के ग्रह की उम्र मियाद जो पैंतीस साल चक्कर के अनुसार आए, वो माहौल अच्छा होगा। मंदे ग्रह का होगा तो मंदा होगा। जैसे एक उदाहरण दे देता हूं, कल बुध, मैं कल मंगल पे बोला था, उसी से संबंधित। मंगल बद होके खाना नंबर एक पे आ जाए तो आप उससे क्या उम्मीद करेंगे, ये भी ध्यान रखिए। पूर्णता की तरफ जाने के लिए इन सब चीजों का ध्यान करना पड़ेगा। और हर बात हर क्लास में या हर ग्रह पे तो बोली नहीं जा सकती, जो ध्यान आता रहता है वो बोल देता हूं, इस बात को भी समझिए। और बुध का एक और फलसफा है कि जब ये खाना नंबर नौ में आए तो अपना भेद खोल देता है। हमारी बुद्धि, हमारी जबान, हमारा शेर, ये बुध से संबंधित वस्तुएं हैं, आसिया हैं, कुछ भी कह सकते हैं। अमूमन दो चार छह घर में, खाना नंबर दो चार छह में आया हुआ बैठा हुआ बुध राजयोग कारक होता है। खाना नंबर दो चार छह में बैठा हुआ बुध राजयोग कारक होता है। बेशक वो खाना नंबर दो में बृहस्पति यानी कि बाप पे भारी है, और खाना नंबर चार में वो माता पर भी भारी है। इस बात को समझिए। आदर्श जी म्यूट हो जाइए, आदर्श जी म्यूट हो जाइए, आपके पीछे की आवाजें आ रही हैं, हम लोग किसी की बातें नहीं सुन रहे हैं अभी। आप सभी को मौका मिलेगा क्लास के बाद, चाहे एक घंटा लगे चाहे दो घंटा लगे, सबको मौके दूंगा, कितने भी क्वेश्चन कर लेना, लेकिन बीच में कोई टोकिएगा मत और म्यूट हो जाइए, क्योंकि आप अनम्यूट होते हैं तो आपके घर परिवार की पीछे से आवाजें आती हैं, उससे सभी लोग डिस्टर्ब होंगे।
खाना नंबर चार में माता पे भारी, दो में पिता पे यानी कि बृहस्पति पे भारी। बेशक ये राजयोग कारक इसलिए बोला गया है कि दो और चार में ये रुपए पैसे से हालात अच्छे रखता है। खाना नंबर छह में भी इस तरीके के हालात अच्छे रखता है। बुध खाना नंबर तीन से लेके आठ तक बैठा हो तो सूरज को मदद देगा, और नौ से बारह और एक दो में बैठा हो तो शनि को मदद देगा। खाना नंबर सात में पारसमणि बैठा बोला गया है, जो भी गिरे सात आ जाए उसे तार देगा। शुक्र खाना नंबर सात में हो, बुध के अलावा बोल रहा हूं, शुक्र खाना नंबर सात में हो, अभी एक दो दिन पहले ही बोला है, शुक्र के बाद मंगल बोला था, आज बुध बोल रहा हूं। तो अपने साथ वाले ग्रह को अपनी ताकत दे देता है, अपना असर दे देता है। और बुध सातवें में पारसमणि, कुछ उसने शुक्र की भी मिलती जुलती सिफत पकड़ी है, क्वालिटी पकड़ी है, इसीलिए पारसमणि बोला गया। बुध सातवें घर में हो तो खाना नंबर एक और दस को मंदा असर नहीं देने देगा, लेकिन नेक हालात में होगा तब, यह भी ध्यान कर दीजिएगा। मंदा तो क्या, वो कहते हैं ना, नंगा क्या निचोड़े और क्या नहाए, ये भी ध्यान कर लीजिए, वो मंदे हालात, मैं नेक हालात में बात कर रहा हूं। खाना नंबर तीन आठ नौ बारह में थूकता कोड़ी जैसा इसका असर होगा। और सुन लीजिए, ये सूत्र जरूर नोट करिएगा, ये शायद किताब में नहीं मिलेगा आसानी से। तीन आठ नौ बारह में बैठा हुआ बुध शनिचर और बृहस्पति के प्रभाव को भी खराब करेगा, मंदा करेगा। इसमें एक और चीज ध्यान आ गई है कि बुध चंद्रमा के साथ हो तब भी शनि को मंदा कर देता है। शनि का असर ऐसे जातक को मंदा मिलता है, ऐसे समझ लीजिए। बुध सूरज के साथ मिल जाए तो मंगल की बदी को नेकी में बदल देगा। सूरज बुध मुश्तरका, मंगल नेक, ध्यान करिए। बुध मंदे की खास निशानी एक होती है, वैसे तो बहुत सारी निशानियां हैं, कामकाज, व्यापार, बहन बेटियों के सुखों से संबंधित, गर्दन में दिक्कत, जबान में दिक्कत, खोपड़ी में दिक्कत। लेकिन ये जो मैं बोल रहा हूं किताब के ही शब्द हैं, और ये मेरे कम से कम आठ दस मेरे को जीवन में लोग मिले हैं, उन्होंने ये बताया, और उनके बुध अमूमन तीन आठ नौ बारह में ही पाए गए, चाहे वो शनि के साथ थे चाहे वो सूरज के साथ थे, क्योंकि बुध का जो जहर है वो शनि और सूरज पे चढ़ता नहीं है, इसलिए मैं ये सूत्र कह रहा हूं। उन्होंने अपने जीवन काल में कई कई बार सीढ़ियां तोड़ी हैं, इस बात को समझिए। बुध जब मंदा असर देगा तो ऐसे व्यक्ति को बनी बनाई सीढ़ियां तोड़ के, जगह बदल के बनाने का मतलब कारण, एक शब्द में बोलता हूं, <clears throat> राम ना काहू को मारते ना हत्यारे राम, अपने आप मर जाओगे कर कर खोटे काम। तो कोई भी ग्रह जब अपना मंदा या नेक असर देता है, हमारे जीवन में दखल देता है, अपना असर देता है, तो वो सबसे पहले क्या करेगा, वैसे कर्म आपसे करवाएगा, वैसी वस्तुएं आपके घर में लाने के लिए मजबूर करेगा। इस बात को समझिए, तभी वो अपना अच्छा या मंदा असर देगा, क्योंकि कारण बनते हैं। और एक सूत्र तो मैं कहता हूं कि जन्म कुंडली वैसे भी 35-40% से ज्यादा बोलती नहीं है, मकान कुंडली 60-65% तक बोलती है। इसीलिए मैंने मकान कुंडली का कोर्स शुरू किया और पहली बार किया है जानबूझ के। कोई भी वस्तु घर में आना मंदी ग्रह से संबंधित और ग्रह की मंदी दिशा में ही उसको रख देना, स्थापित कर देना, या कोई जीवित रिश्तेदार, मैं एक उदाहरण दे देता हूं, बुध आठ का है, अब वो किसी वर्ष फल में आया है, अब वो 12 के 12 महीने तो मंदा असर देगा नहीं, नेचुरल है। फिर बाकी 8 ग्रह कब देंगे अपना असर? अगर बुध ही 12 महीने असर देगा उस साल, तो बुध क्या करेगा, वो जिस महीने मंदा असर देना चाहेगा उससे पहले संभव है कि हमारी बहन बेटी बुआ बुध 8 की दिशा में जाके ज्यादा बैठे, सोने लग जाए, वहीं रहने लग जाए, उस तरफ का कमरा उसको पसंद आ जाए। उसको हो सकता है कि वहां के कमरे में ज्यादा आनंद आए, ज्यादा शांति मिले, तो वो कहेगी मैं तो यहां रहूंगी। ऐसा होता देखा गया है। गांव देहात में लोग बकरी पालते हैं, वो बकरी वहीं है। और गांव देहात हो चाहे टाउन हो चाहे शहर हो, लोग तोते पालते हैं, तोते का पिंजरा वहीं पहुंच गया कुदरती रूप से। अब लोगों को तो, हर आदमी को तो ये सूत्र पता नहीं है ना कि बुराई आने का कारण कहां से पैदा होता है, इस बात को समझिए। तो वो चीज उसी अनुपात में उन दिशाओं में आएगी और वो चीज आएगी। जैसे कि आप लोग जानते हैं, शनि चरखाना नंबर 6 में हो तो व्यक्ति जूते लाए, चमड़े का सामान लाए, आफत शुरू, और उसे लानी पड़ेगी। वो बेशक वो पूरे एक साल तक ना लाया हो, लेकिन शनि 6 में आएगा, उसे बुराई देनी है तो वो वस्तु पहले कायम करवाएगा उसके घर में। बुध 12वें घर का आ जाए, वो बंदे ने पूरी जिंदगी टोपी ना पहनी हो, लेकिन वो टोपी लेके आ जाएगा। उसके पास 10 बेल्ट पड़ी है बांधने की, लेकिन फिर भी एक बेल्ट उसे पसंद आ जाएगी, ले आएगा, बांध लेगा लाके नई बेल्ट कमर में। बात समझने की कोशिश करिए। कोई भी ग्रह ऐसे ही कभी भी नहीं बोलता, ना वो अच्छा बोलता है ना वो बुरा बोलता है। वो सबसे पहले अपनी वस्तुएं कायम करता है।
अपने मंदे स्थान पे, उन्हीं दिशाओं में। दिशाएं आपको पता, कई बार बोल चुका हूं, और किताब पढ़ेंगे तो वहां भी क्लियर हो जाएगी। समय और ज्यादा बढ़ेगा तो मैं क्लियर नहीं कर रहा हूं। बाकी खाना नंबर आठ साउथ है, साउथ की दीवार, खाना नंबर बारह साउथ ईस्ट है। तो ग्रह की जो एनर्जी है उसकी वस्तु के साथ बढ़ती है। अब समझ लीजिएगा, बुध चौथे घर में बैठा है, मैं अच्छाई की भी बात कर देता हूं। बुध चौथे घर में बैठा है, वो बुध की चीज ही ले आए और वो खाना नंबर चार नॉर्थ ईस्ट या खाना नंबर दो या खाना नंबर छह बुध के ही अच्छे स्थानों पे रख दी जाए तो बुध उस साल उसको जो नेक असर दे रहा था उसकी मात्रा बढ़ा देगा। या उसकी बहन बेटी बुआ उस तरफ नॉर्थ ईस्ट की तरफ कमरे में जाके सोने ही लग जाए। अमूमन नॉर्थ ईस्ट वैसे सोने के लिए कोई अच्छा स्थान नहीं है बड़े स्तर पर, लेकिन ये चीजें कायम होने के बाद ही उसका अच्छा या मंदा असर आएगा, उस ग्रह से संबंधित वस्तुएं कायम करने के बाद। मैं फिर बोल रहा हूं, जन्म कुंडली पैंतीस चालीस परसेंट से ज्यादा नहीं बोलती है। ये मेरा प्रैक्टिकल है, बाकी आप लोग कृपया अपना प्रैक्टिकल लीजिए। मैंने अपना बता दिया, आप अपना लीजिए। प्रैक्टिकल अपना अपना होता है, मैं बता रहा हूं, आप अपना देखिए। इसीलिए मैंने बोला, और जब बुध को पूरी तरीके से बेड़ा गर्क करना है, बुध को अगर पूरे तरीके से बेड़ा गर्क करना है <clears throat> तो वो सीढ़ियां तोड़वाएगा, समझ लीजिए। वो आपको कमोडिटी शेयर मार्केट सट्टा बाजार की तरफ आकर्षित करेगा, क्योंकि शेयर मार्केट सट्टा बाजार तीन के तेरह करने वाले काम बुध मंदे वाले ही करेंगे, और वो तीन के तेरह के बजाय तीन का जीरो सुफर शून्य हो जाएगा, खाली। एक और सूत्र, थोड़ा अच्छी बात, बुध टेवे में चाहे कितना भी मंदा बैठा हो, बुध टेवे में चाहे कितना भी मंदा बैठा हो, मंदा असर दे सकता है। तो सबसे पहले उसकी चीजें मत लाने दीजिए क्लाइंट को, ये ध्यान रखिए, और खास तौर से उस दिशा में मत स्थापित होने दीजिए। और कोई मजबूरी हो जाए तो बुध के मित्र ग्रहों के साथ समन्वय करके लगाइए, ये भी ध्यान करिए। यानी कि आप शनि के साथ एडजस्ट कर सकते हैं, बुध के साथ भी एडजस्ट। मान लीजिए बुध मंदा हुआ बैठा हुआ है, आपको तुलसी का पौधा लाना पड़ जाए, क्योंकि तुलसी भी बुध की चीज है, तो मैं तो ये कहूंगा भैया शनि के साथ उसको मिला दीजिए, और दूसरी बात, बुध बहुत ज्यादा मंदा हो और व्यक्ति के बोलने में लुकनत हो, जिसे थुथलाहट बोलते हैं बोलने में, तो ये समझ लीजिए बुध ने अपनी सारी बुराई व्यक्ति की जबान यानी कि उसकी बोलने की क्षमता यानी कि थुथलाहट पे दे दी है, और जगह ज्यादा मंदे हालात नहीं करेगा। अब ये सूत्र मैंने क्यों बोला इसको समझिएगा। मैंने अपने जीवन में कई बार महसूस किया कि मेरा बुध तीन है, बेशक मेरे नौ और ग्यारह खाली हैं, तो उसने मुझे कोई बहुत बड़ी विपदा परेशानी तो नहीं दी, लेकिन डाउट, अपने ऊपर आदमी ज्यादा ध्यान देता है। मैं लगभग अपनी चौंतीस साल की उम्र से लेके अड़तालीस साल की उम्र तक, क्योंकि बुध तीन की जो बुराई आती है अड़तालीस साल तक हो सकती है, चौंतीस पैंतीस, उसके बाद बयालीस तक अगर राहु से किसी तरीके से अटैच हो जाए। मेरा बुध तीन है, राहु छह है, राहु बुध के ही ऊंच घर में बैठा है, इसलिए मुझे डाउट था। और दूसरा सूत्र ये था कि दोनों की मुश्तरका उम्र, राहु केतु दोनों की मुश्तरका उम्र पैंतालीस, तो पैंतालीस तक भी दे सकता है, क्योंकि केतु बारहवें घर में है, बारहवें घर का संबंध होता है तीसरे घर से। और फिर मेरे दिमाग में ये था कि अड़तालीस तक जो केतु की पूरी उम्र है, मैं अपनी चौंतीस साल से लेके अड़तालीस साल की उम्र तक पर डे दो चार बार जानबूझकर थुतलाहट से बात करता था, जबकि मुझे कोई दोष नहीं है मेरी जवान में, लेकिन शक, क्योंकि मेरे गुरुदेव ने एक चीज समझाई कि बेटा पापियों का और बुध का भरोसा मत करना, ये बेपेंदे के लोटे हैं, ये कभी भी कांड कर सकते हैं, इसलिए ये सूत्र बता रहा हूं आपको, इन पे भरोसा मत करिए, ये कभी भी धोखा फरेब कर सकते हैं आपके साथ। <clears throat> इसलिए आप इसे उपाय के तौर पर भी ले सकते हैं। कोई अनम्यूट है मुझे लग रहा है, पीछे से कुछ आवाजें आ रही हैं। पाप, पाप ग्रह क्या होते हैं? राहु केतु हमेशा बुध के दायरे में घूमते हैं, बुध के दायरे में चलते हैं। पर बुध खाना नंबर चार में हो तो बुध राहु केतु के असर से बचा होता है। कारण वही कि घर चार में राहु केतु पाप ना करने की कसम खाए हुए हैं, इसलिए सिंपल सा सूत्र है।
शुक्र मंदा हो तो बुध मदद करेगा, पर पाप मंदे हो, पाप का मतलब यहाँ राहु केतु है बस। और मैंने रिकॉर्डिंग शुरू करने से पहले बोला था कि राहु केतु मंदे हैं तो भी बुध मंदा होगा। इस बात को समझिए, बुध शुक्र मंदे की मदद करेगा, लेकिन अगर पाप मंदे, राहु केतु मंदे हों और खुद बुध ही मंदा हो या बुध मंदे घर में पड़ा हो, तो फिर आप मदद मत ढूंढिएगा। इस बात को समझ लीजिए। बुध शुक्र की मदद करता है, और मैंने कई बार बोला है कि शनि से भी ज्यादा प्रेमी है बुध शुक्र का। शनि तो बदनाम है, बुध बदनाम नहीं है बस। लेकिन राहु केतु मंदे हों, बुध मंदे घरों में पड़ जाए या बुध किन्हीं और कारणों से मंदा हो जाए तो शुक्र को कोई मदद ना होगी, फिर ढूंढते रहिए मदद। ये सूत्र हैं छिपे ही है, इनको जरूर नोट करिएगा, कॉपी किताब लेके, कॉपी पेन लेके। हमेशा मत बोलिए कि बुध पहले बैठा है तो मदद दे ही देगा, हमेशा संभव ना होगा। इस बात को ध्यान करिए। बुध को बेपेंदे का लोटा क्यों बोला गया, ये सूत्र समझिए। नेक ग्रहों के साथ, ऊंच ग्रहों के साथ उनकी ताकत को बढ़ा देगा बेपेंदे का लोटा, और मंदे ग्रहों के साथ उनकी शक्ति को बढ़ा देगा। अब मंदे की शक्ति तो मंदी तरफ जाएगी ना, बात समझिए। रावण बहुत बलशाली था लेकिन मंदे काम करता था, तो उसने अपनी सारी शक्ति कहाँ लगाई? मंदे कामों में। कंस बहुत बलशाली था लेकिन उसने अपनी शक्ति कहाँ लगाई? बुरे कामों में। और कृष्ण अच्छे थे तो उन्होंने अपनी शक्ति लगाई नेक कामों में। राम अच्छे थे तो उन्होंने अपनी शक्ति लगाई अच्छे कामों में। नेक ग्रह ही अच्छे काम करेगा, मंदा ग्रह नहीं करेगा। इसलिए मंदे ग्रह की ताकत को कभी भी नहीं बढ़ाना चाहिए, मंदे ग्रह की ताकत को कम करना चाहिए, उसका दान करके, उसके उपाय करके। सबसे आसान तरीका ये होगा।
बुध की और कुछ सिफत हैं, ये भी बोल लेता हूं। व्यक्ति के दांत बाहर की तरफ निकले हों तो ऐसा व्यक्ति बुद्धिमान होगा, ऐसा जातक बुद्धिमान होगा। और इसको ऐसे समझ लीजिए कि आपको पता ही नहीं है कि उसका टेवा ये है या नहीं है, आपको पता चल जाएगा कि बुध कैसे हालात का बैठा है। व्यक्ति के तीस दांत हैं तो व्यक्ति मंद भाग होगा, भाग्य कमजोर होगा, किस्मत कमजोर होगी। अगर व्यक्ति के बत्तीस दांत हैं तो जो बोले लेकिन बुरा पूरा होगा, अच्छा बोले की कोई गारंटी ना होगी। और व्यक्ति के इकतीस दांत हैं तो वो व्यक्ति काम भावना में भरा हुआ अपने चरित्र को मंदा कर रहा होगा। व्यक्ति गला फैला के, बहुत सारे लोगों को आप देखेंगे गला फैला के बोलता हो तो ऐसा व्यक्ति स्वार्थी होगा। गले पे भी बुध का अधिकार बोला है मैंने, दांतों के अलावा। और गला फैला के बोलने वाला व्यक्ति इतना ज्यादा स्वार्थी होगा कि वो किसी दूसरे की परवाह भी नहीं करेगा स्वार्थ में, सिर्फ अपने ऊपर फोकस रखेगा कि मुझे ये मिल जाए, मैं ये कर लूं। कोई व्यक्ति बात करते समय अपने शरीर का कोई भी अंग हिलाता हो तो वो व्यक्ति बदमाश प्रवृत्ति का होगा और वो सिर्फ और सिर्फ अपनी प्रशंसा चाहने का शौकीन होगा, अपनी प्रशंसा। <coughs> किसी को बोलते समय, कोई जातक बोलते समय उसके <coughs> दांतों के पास जो मसूड़े होते हैं उनमें खिंचाव होता हो पीछे की तरफ, तो उस व्यक्ति की उम्र कम होगी। कोई व्यक्ति बातचीत दो चार लोगों के बीच होती हो और बीच में ही टोका टोकी कर बैठे, हर बात में जल्दबाजी करे बोलने में कि पहले मैं बोलूंगा, तो ऐसा व्यक्ति हद दर्जे का स्वार्थी और बुरी आदतों वाला होगा। क्लास में से कई बार ऐसे लोगों को मुझे बाहर करना पड़ता है, आप जानते हैं, नाम मैं किसी का नहीं लूंगा, कई लोगों को बाहर करना पड़ा है क्योंकि बीच में ही वो टोका टाकी करते हैं, पहले सुनेंगे नहीं, पहले पूछ बैठेंगे जबरदस्ती। मैं ये जानता हूं कि वो कितने अच्छे लोग हैं, कितने बुरे लोग हैं। जो व्यक्ति धीरे धीरे सोच समझकर बोलने वाला होगा वो बुद्धिमान होगा। जो व्यक्ति नाक के माध्यम से बोलता होगा वो घमंडी होगा। आप ये चीजें लोगों पे अप्लाई करिए, हमारे आसपास ही ऐसे लोग मिलेंगे, इस बात को ध्यान करिए।
जो व्यक्ति चलते चलते, यानी कि बैठ के बात ना करे, चलते चलते बात करने का आदत वाला होगा, चलते फिरते, वो व्यक्ति कंजूस मक्खी चूस होगा।
क्या कहती लाठियाँ खानी।
रमन मेनन म्यूट हो जाइए कृपया आप। रमन मेनन म्यूट हो जाइए भैया, म्यूट हो जाइए, आपकी तरफ से आवाजें आ रही हैं, म्यूट हो जाइए सर, आपके सामने माइक बना हुआ स्क्रीन पे, उसे दबा दीजिए। हाँ, चलते चलते बात करने वाला व्यक्ति कंजूस मक्खी चूस प्रवृत्ति का होगा। और बुध मंदे की एक और निशानी समझ लीजिए, उसमें कुबते भा कमजोर हो जाएगी। कुबते भा कई बार बोला है, आज फिर बोल देता हूं, ये स्त्री और पुरुष के बीच में संबंध जो बनते हैं वो कुबते बहा होती है और वो बुध से संबंधित होती है। औलाद पैदा करने के लिए मंगल वहां पे काम करता है और औलाद की पैदाइश में बृहस्पति का योगदान होता है। लेकिन कुबते बहा इस सारी प्रक्रिया की सबसे पहली चीज होती है। बुध मंदा तो उस व्यक्ति की कुबते बहा। मान लीजिए किसी व्यक्ति का बुध आठवें घर में, नौवें घर में, बारहवें घर में, तीसरे घर में मंदे हालात में आ गया, तो उस व्यक्ति का जीवन साथी आपसी संबंधों में खुश ना होगा, क्योंकि उसमें वो ताकत कमजोर होगी। ऐसे व्यक्ति में खुशबू, बदबू, गंध का पता ना चले, बुध मंदा। ऊपर के दांत झड़ जाएं, टूट जाएं, खराब हो जाएं, बुध मंदा। इस बात को समझिए। बुध अच्छे और बुरे के कुछ सूत्रों के अलावा अब कुछ चीजें बता रहा हूं और इसमें आपको बहुत कुछ समझने को मिलेगा। और ये चीजें मैंने उठाई हैं कहां से, मैं वो भी बता देता हूं आपको। पंडित सुमत प्रसाद जी की किताब से, पुरानी वाली से, नई वाली मेरे पास है नहीं, तो नई वाली से मैं वो चीजें नजर नहीं मार सकता था। और दोहावली है तो दोहावली पढ़ने में मुझे दिक्कत ज्यादा होती है, तो मैं किताब रख के ही दोहा दोहरा देता हूँ, बाकी बातें बाद में खोल दूंगा। बुध दुर्गा जी, बुध दुर्गा माता, हरा रंग, मूंग और ढाक, बुध की आसिया, बुध की वस्तुएं पकड़िए। साली मासी नर्स हो, बहन ध्यानी साक, जी हजूरिया हिजड़ा, सट्टेबाज दलाल, ठप्पे छापे ढाल दे हो पूरा नक्काल। जो चीजें मैं आधी से ज्यादा बोल चुका हूं वही चीजें यहां निकल के आ रही। कोई ठठेरा हुनरमंद पुरुष हो बुद्धिमान, नाक दांत जोड़ी जबा थन, जंगल बियाबान। थन का मतलब जानते ही होंगे, गाय भैंस के थन होते हैं जिनसे दूध निकलता है। कोरा कागज या कोई चेचक का बीमार। अब एक बात और ध्यान कर लीजिए, अब चेचक का बीमार का मतलब वो बुध मंदा होगा, इस बात को ध्यान कर लीजिए। टोपी, नाड़ा, तागड़ी, पेटी या सितार, तोता सीढ़ी की जगह मुंह का स्वाद और हींग, उल्लू बकरी भेड़ हो चमगादड़ या सींग, हीरा पन्ना फटकड़ी, सीसा कौड़ी बांस, ढोलक ढांचा रेडियो तबला सूखी घास, शंख सीप वनस्पति राग रंग के साज, पीली कौड़ी या कली मटका अंडा प्याज। प्याज को कुछ विद्वान केतु से संबंधित मानते हैं, लेकिन सुमत प्रसाद जी ने प्याज को बुध बोला है, क्योंकि उसके छिलके उधेड़े जाते हैं, वो केतु से संबंधित भी कुछ लोग मानते हैं। सुमत प्रसाद जी ने इसको माना है बुध से संबंधित। सूरज, शुक्र और राहु इसके मित्र ग्रह, और चंद्र बुध का शत्रु। सिंपल सी बात, सूरज को बुध का मित्र माना जाए क्योंकि सूरज के साथ मिलने से बुध का दोष नष्ट होकर बुध में गुण पैदा हो जाते हैं। और बुध का दूसरा मित्र है शुक्र। बुध को हरियाली और शुक्र की मिट्टी के कारण, बुध की हरियाली शुक्र की मिट्टी के कारण होती है, क्योंकि हरे पेड़, भरे पेड़ पौधे जो भी हैं वो मिट्टी के बिना कोई हो ही नहीं सकता, और पौधा हरा कैसे भी नहीं रह सकता। आजकल तो टेक्नोलॉजी के दौर में पानी की पाइपों में भी बहुत सारी चीजें पैदा की जा रही हैं, वो एक अलग चीज है, लेकिन हम बात कर रहे हैं प्राकृतिक रूप से। मिट्टी ना हो या पौधा उखाड़ लिया जाए, अब सूत्र समझिएगा, मिट्टी में लगा हुआ पौधा उखाड़ लिया जाए तो पौधा हरा तो नहीं रहेगा, सूख जाएगा। बुध और शुक्र की मित्रता को समझने की कोशिश करिए, इससे एक दूसरे के जरूरत है बुध और शुक्र। और बुध शुक्र जरूरत कैसे है ये समझ लीजिए। गृहस्थी से संबंधित सबसे बड़ी जरूरत, हर शादीशुदा हर गृहस्थ स्त्री पुरुष को बुध शुक्र की बहुत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि खाना नंबर सात गृहस्थ से संबंधित, जो शुक्र का घर और बुध खाना नंबर सात का ग्रह बन गया है। गृहस्थी की चक्की में सबसे पहला जो हिस्सा है वो बुध शुक्र मुश्तरका का है। बेशक वो मसनूई सूरज बनते हैं, गृहस्थ से संबंधित हैं, इस बात को समझिए। शादीशुदा जीवन के लुत्फ देते हैं, आनंद देते हैं, सुख देते हैं, काम धंधे रोजाना की होने वाली कमाई का सुख देते हैं।
बुध शुक्र का कोई भी दुश्मन खाना नंबर सात में बैठ जाए, बुध शुक्र चाहे कहीं भी हो, अच्छे हालात के भी हो, बेशक अलग अलग बैठे हो तो भी बेचारे मंदा असर दे देंगे। इस बात को समझिए। तो भैया मिट्टी में से पौधे को खोद दोगे, उखाड़ दोगे तो पौधा फिर हरा थोड़ी ना रहेगा, पीला हो जाएगा। इस बात को समझिए। पौधा हरा भरा तब तक है जब तक उसके मित्र शुक्र की मिट्टी का उसको सहारा है, तभी तक जिंदा है। इस बात को समझिए। एक और सूत्र है, बुध हमारे दांत है, जब दांत ना रहे तो शुक्र ने भी आंखें फेर ली बुध से। इस चीज मैं पहले यहां सूत्र बता देता हूं। जब दांत ज्यादा मात्रा में गिरने लग जाएं, झड़ जाएं, तो व्यक्ति में कुबते बाह की कमी हो जाती है। पहले तो इस सूत्र को समझ लीजिए। और जो सांड होते हैं गौवंश के नर, उनके सींग भी बुध से संबंधित हैं, ये अंदर से खोखले होते हैं। जब सांड के सींग ना रहे तो सांड जो कि शुक्र से संबंधित है, गौवंश से है, शुक्र की ताकत, शुक्र की शक्ति नष्ट हो जाएगी। राग रंग के साज, मतलब जो इंस्ट्रूमेंट गाने बजाने के होते हैं, सारंगी, ढोलक, तबला, ये सब भी बुध से संबंधित हैं। और ये बजे तो शुक्र जो कि काम देव का देवता है, उसमें तेजी आने लगती है। या यूं समझ लीजिए, एक सेकंड इसको म्यूट ही कर दूं, बेवकूफ बार बार फोन करे जा रहे हैं, काटने के बाद भी पता नहीं इनकी क्या इमरजेंसी है।
प्रदीप भाई, इसमें किताब में लिखा है कि जब दांत गए तो दांत क्या गए, बृहस्पति समाप्त हो गया, लावल दो हुआ। उसी से संबंधित है आपकी बात।
हम्म। कुबते बहा,
जी।
अगर उसके अभी तक औलाद नहीं हुई है और उसकी कम उम्र भी है, तो अब उसके औलाद पैदा होने की गुंजाइश खत्म हो गई, क्योंकि शारीरिक संबंधों में सबसे पहला सूत्र है कुबते बहा। आप समझ गए? अगर उसके औलाद पैदा हो चुकी है तो हो गई, लेकिन अब ना होगी, और नहीं हुई है तो अब वो लावल होगा, बे औलाद ही रह जाएगा। आप समझ लीजिए। इसीलिए मैंने बोला दांत टूटते ही सबसे पहले।
यहीं पे आएगी प्रॉब्लम। औलाद की पैदाइश के लिए जो सबसे पहली चीज है वही नष्ट हो जाएगी। सूत्र समझो। अब सूत्र अगला, टोपी कोई बंदा लगा ले और नीचे शुक्र का कुर्ता या शुक्र की शर्ट ना हो, अच्छा लगेगा? हम्म? सर पे बुध की टोपी हो लेकिन जिस्म पे शुक्र का कुर्ता ना हो, शुक्र की कमीज ना हो, अच्छी तो नहीं लगेगी, बुरी लगेगी। बुध की लड़की मैं शुक्र यानी कि कामदेव ने जब जन्म लिया तो वो औरत बनी। अगर बुध की लड़की में काम भावना, माहवारी आयाम शुरू ही ना हो, माहवारी आयाम मंगल से संबंधित है, इस बात को भी ध्यान कर लीजिएगा, लेकिन उसमें काम भावना ना हो तो उसे भी हिजड़ा बोला गया है, बांझ बोला गया है, क्योंकि संतान कहाँ से होगी। मतलब सीधा सरल है कि बुध और शुक्र आपस में बहुत बड़े सहयोगी हैं, और मित्र तो मैं बोल ही रहा हूं। और बुध का एक और मित्र है सूरज, और शुक्र के बाद राहु। राहु की सूंड है बुध। अब ध्यान करिए, राहु की सारी ताकत कहाँ है? सूंड में। ताकत है राहु की बुध, लेकिन दोनों ये एक साथ होना या इनका दृष्टि में होना या इनका मंदे घरों में होना बुरा है, ये भी सत्य है। अब एक साथ होंगे तो क्योंकि चराचर जगत 24 घंटे घूम रहा है, 365 दिन घूम रहा है, तो ये कभी भी साथ होते हुए बुध राहु 8 में आ जाएं, बुध राहु 12 में आ जाएं, बुध राहु मुश्तरका होके 9 में आ जाएं तो बुराई दे देंगे। इसीलिए सूत्र कह रहा हूं, बुध राहु का एक साथ होना भी बुरा और इनका दृष्टि में होना भी बुरा। लेकिन राहु की फिर भी ये ताकत है, शक्ति है, बुध सूंड है राहु की, इस बात को ध्यान करिए। बुध से, बुध चंद्रमा से दुश्मनी नहीं करता, ये भी ध्यान करिए, बुध से चंद्र दुश्मनी करता है, बुध चंद्रमा से कोई शत्रुता नहीं करता, बल्कि चंद्रमा के घर खाना नंबर 4 में बुध नेक फल राजयोग कारक हो जाता है। बुध के साथ हो चंद्रमा तो चंद्रमा परेशान होता है, इस बात को समझ लीजिए। बुध के साथ चंद्र हो तो चंद्रमा परेशान होता है, बुध नहीं।
और बुध चंद्र मुश्तरका होके किसी मंदे घर में या खाना नंबर चार में बैठ जाए तो चंद्रमा ज्यादा पीड़ित होता है और ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में सुसाइड अटेम्प्ट करता है, कोशिश करता है। इस बात को समझिए। और लेकिन बुध चंद्र के साथ हो तो चंद्रमा परेशान होता है, और बुध अकेला चौथे घर में हो तो व्यापार वगैरह में अपने बहुत अच्छे नेक फल देता है व्यक्ति को, धन संपत्ति सुख वैभव। लेकिन एक प्रॉब्लम है, बुध चार में हो तो व्यक्ति में बेचैनी जरूर होती है, क्योंकि चंद्रमा किलसता रहता है। चंद्र के साथ बुध हो जब भी चंद्रमा परेशान तंग, और बुध चंद्रमा के घर चार में हो तब भी ऐसे व्यक्ति के अंदर एक आदत हो जाती है कि वो बेचैनी में रहता है, यानी कि जो चंद्रमा के दिल की शांति है वो अस्त व्यस्त हो जाती है, क्योंकि चंद्र बुध को अपना दुश्मन समझता है। और एक और सूत्र है सुमत प्रसाद जी का ही है, वो बोल देता हूं कि बुध बकरी दूध चंद्र। बकरी के दूध में कोई बहुत ज्यादा गुण तो होते नहीं, कोई भी जिसकी ठीक ठाक अपनी औकात हो, बकरी का दूध कोई नहीं पीना चाहता, गाय और भैंस का सब पीना चाहते हैं, ध्यान करिए, क्योंकि गुण कम होता है इसमें। अब देखिए चंद्रमा का पशु क्या है? घोड़ा, घोड़ी, उसके सींग नहीं है। आप जानवरों में देखेंगे सबके सींग पाएंगे, लेकिन घोड़े के सींग नहीं है। चंद्रमा बुध से इस कदर दूर है और इसीलिए लाल किताब सूत्रों में इसको चंद्रमा बोला गया, घोड़े को, इसके सींग नहीं है, बुध से बरी है, बुध से दूर है। चंद्रमा मंदा होता है तो नाक में चांदी डालते हैं। अब समझने की कोशिश करिएगा, बुध मंदा होता है तभी तो ये काम होता है। ये होता क्यों है? इसके भी दो सूत्र हैं। एक सूत्र मैं बता देता हूं, बुध का झगड़ा हमेशा है बृहस्पति से। चंद्रमा की चांदी बुध मंदे वाले जातक के नाक में डाल देना बीस सेंटर से, इसमें श्वास चलती है जो बृहस्पति से संबंधित है, लेकिन नाक है वो बुध से संबंधित है। बुध और बृहस्पति के झगड़े में भी चंद्रमा आके थप्पड़ मारता है नाक में एक तरीके से चांदी की तार, और बृहस्पति छूट जाता है। बृहस्पति छूटता है तो क्या होता है, ब्रह्मरंध्र जो हमारा है आखिरी चक्कर, यहाँ पे दर्द होता है जब भी नाक में चांदी का तार सही उम्र पे डाल दिया जाए, खास तौर से सत्रह या चौंतीस पैंतीस, बा, बाकियों को हो या ना हो, लेकिन ये गारंटी है कम उम्र में डाला जाएगा तो ब्रह्मरंध्र, ब्रह्मरंध्र बृहस्पति से संबंधित है, बृहस्पति छूटता है इस कारण। और दूसरा सूत्र कि बुध मंदा है, बुध नीच है, तो चांदी डाली जाती है चंद्रमा की। नाक में चंद्रमा की चांदी डालने से बुध की जो बुद्धि है, क्योंकि अब समझिए चंद्रमा बुध को दुश्मन मानता है, बुध नहीं मानता। तो बुध का जो बुद्धि की कमी है, बुध मंदे वाला परेशान क्यों होता है? वो अपनी बुद्धि से ऐसे फैसले लेता है। बुध का सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है? कर्जा खड़ा कर लेना। कामकाज व्यापार में, शेयर मार्केट में, सट्टा बाजार में जाके कर्जा खड़ा कर लेगा और फिर ब्याज देगा। बुध मंदा होगा तो ये काम जरूर करवाएगा, बरसों बरस तक ब्याज दिलवाएगा। और ये लगभग चौंतीस पैंतीस साल की उम्र में ज्यादा बड़े स्तर पे बुराई आती है। अब चंद्रमा को बुध दुश्मन मानता है, लेकिन बुध चंद्रमा को दुश्मन नहीं मानता। तो चंद्रमा की चांदी जैसे ही बुध की नाक में अटैच होएगी जाके, बुध की जो मंदी बुद्धि है, नीच बुद्धि है, बुराई की बुद्धि है, वो सुधर जाएगी। क्योंकि बुध चंद्रमा को मित्र मानता है, शत्रु नहीं मानता। इस सूत्र को ऐसे समझ लीजिए, इस तरीके से काम करता है। लिखा सब कुछ किताब में है, लेकिन उसको तरीके सलीके से समझने की कोशिश करिएगा। बुध में चंद्रमा के लिए कोई शत्रुता का भाव नहीं है। <coughs> थोड़े से और नए सूत्र देने की कोशिश करता हूं।
बुध का स्थान मैंने बोला गर्दन में, इसको समझिए। हकीकत में बुध का स्थान हमारे कंठ के पीछे कंधों और रीढ़ की हड्डी के जो जोड़ हैं उनके बीच में होता है। और अगर तंत्र में कहें तो तंत्र शास्त्रों में इसे नील सरस्वती कहा गया है। इस बात को समझिए। हमारी लाल किताब में बुध को दुर्गा माता कहा गया है, लेकिन तंत्र इसे नील सरस्वती या सरस्वती माता के नाम से पुकारा गया है तंत्र शास्त्र में। हमारी अकल, हमारी आवाज और हमारे दांतों से इसका संबंध है। बहन बेटी बुआ के रिश्ते भी बुध से जुड़े हुए हैं। हरा रंग, हरी वनस्पति भी बुध से संबंधित है। और सौरमंडल में देखें तो बुध सूरज के और शुक्र के नजदीक का ग्रह है और दोनों ही मित्र हैं। और लाल किताब के अनुसार बुध बृहस्पति का दुश्मन है, शत्रु है। बृहस्पति और राहु के मिलने से मसनूई यानी कि बनावटी बुध पैदा होता है। लेकिन अगर हम पुराने वेद शास्त्रों को, आध्यात्मिक माहौल को देखें तो बुध बृहस्पति का बेटा है, लेकिन लाल किताब में इसे हिजड़ा मखन्नस माना गया, ये भी ध्यान करिए। बृहस्पति का पुत्र है लेकिन चंद्रमा के सहयोग से पैदा हुआ है, पुरानी पद्धति पे चलें तो। और दूसरी बात, राहु चंद्रमा की नियंत्रक ताकत है, जो हमेशा चंद्रमा की चमक को बांधने की कोशिश करता है और विचारों को गति देता है। इस सूत्र को थोड़ा सा एक उदाहरण से समझा दूंगा तो आसान होगा आप लोगों को। वो सूत्र अभी कुछ दिन पहले मैंने एक क्लास में दिया था, इस पे बोल देता हूं। मैंने उस दिन एक टेबे पे बात की थी, उस टेबे में राहु दो, सूरज चार और चंद्र छह। मैंने वहां पर बोला था कि ये व्यक्ति हद दर्जे का ढीठ होगा, उसको चिकना घड़ा होगा। उसका कारण समझिए। राहु दो, सूरज चार, चंद्र छह। राहु की दृष्टि में है चंद्रमा छठे घर का। राहु खाना नंबर दो का चोर भी बोला गया है।
अब उसमें ये प्रवृत्ति और ज्यादा बढ़ेगी। चंद्रमा क्या है? हमारा मन। राहु जब चंद्रमा को या राहु चंद्रमा में जब अपना असर मिला देगा, सीधी दृष्टि है उसकी, तो ऐसा व्यक्ति चोर होने के साथ साथ एक ढीठ प्रकार का चोर हो जाएगा, पक्का। राहु खाना नंबर दो को चोर बोला गया है। लेकिन ये प्रवृत्ति, क्योंकि अब चंद्रमा राहु की रेंज में आ गया है, राहु की दृष्टि में, राहु की नजर में, तो ये माहौल बड़े स्तर पे हो जाएगा। इसलिए मैंने ये शब्द बोले हैं अभी आप लोगों के सामने कि राहु चंद्रमा की चमक को तो रोकता है और उसके विचारों को गति देता है, लेकिन राहु कौन से विचारों को गति देगा? चंद्रमा के मंदे विचारों को। इस बात को भी समझिए। बृहस्पति हवा है, हमारे पूर्वज हैं, हमारे बड़े हैं, हमारे संस्कार हैं, हमारी परंपराएं हैं, हमारे रिचुअल हैं, आध्यात्मिकता से जुड़े हैं। मर्यादा, धर्म, अध्यात्म, मुक्ति, नैतिकता, ये सब चीजें बृहस्पति से संबंधित हैं। लेकिन बुध हमारे सामने भौतिकता जो उपलब्ध है, जो सामने दिखता है, मेरे सामने लाइट है, कैमरा है, कंप्यूटर है, इन चीजों से है बुध का संबंध। यानी कि संसारिकता, बुध सांसारिकता और बृहस्पति आध्यात्मिकता, मर्यादा, धर्म, मुक्ति, नैतिकता, रिचुअल, हमारे पूर्वज, ऑक्सीजन, इनके झगड़े को समझिएगा। अगर केवल सिर्फ इन दोनों ताकतों में से बृहस्पति की ही ताकतें हों, अब समझिए बृहस्पति का तो कोई हवा का तो रूप नहीं होता, ऑक्सीजन का कोई आकार भी नहीं है, और दूसरे रूप में देखा जाए तो कोई अस्तित्व भी नहीं है इनका, कोई वजूद भी नहीं है। तो जब बृहस्पति की हवा एक आकार रखती है तो राहु पॉजिटिव और केतु नेगेटिव बनते हैं। अब इस सूत्र को थोड़ा क्लियर करने के लिए मैं बोल देता हूं आप लोगों को कि राहु केतु क्या है? ग्रेविटी। मैंने पहले भी बोला हुआ है, धरती 1620 और 1674 ये दो रफ्तार रखती है और सूरज के चारों तरफ डोलती है। सारे ग्रह सूरज के चारों तरफ अपनी अपनी अलग अलग गति के सूरज के चुंबकीय प्रभाव के कारण घूमते हैं।
और धरती एक गोलाई में घूमती है और एक सूरज के इस तरीके से घूमती है चारों तरफ। एक रफ्तार है 1620 किलोमीटर, एक है 1674 किलोमीटर। उससे जो ताकत पैदा होती है, अब ध्यान करिए, जब आप गाड़ी चलाते हैं तो हवाएं कटती हैं। बृहस्पति हवा है आकाशमंडल में हमारे आसपास धरती के, तो धरती की ये दो चालों से जो हवा का घर्षण होता है उससे राहु केतु नेगेटिव और पॉजिटिव का निर्माण होता है। अब समझिए, ये सूत्र है वो उससे संबंधित। और बुध सांसारिकता, भौतिकवाद, इन दोनों के बीच अपना साम्राज्य बना के खड़ा है। बुध ने चारों तरफ अपना एक कवर बना रखा है, खाली ख्वाल गोलाई बुध की। कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो गोल ना हो सौर मंडल में, सूरज, चांद, सितारे सब देख लीजिए। हमारी खोपड़ी गोल है, इसीलिए तो बुध से संबंधित है। अंडा गोल है, थोड़ा अलग शेप है लेकिन बुध से संबंधित है, इसीलिए तो कहा जाता है कि बुध के दायरे में सब घूमते हैं। बृहस्पति की हवा भी बुध के दायरे में ही घूम रही है, ये भी ध्यान कर लीजिए। इसको दूसरे सूत्रों से समझा देता हूं। जब हम में से कोई भी बच्चे रूप में जब हम पैदा हुए थे तो हमारा मन मस्तिष्क सब कुछ शून्य था, जीरो था। उस समय हम पूरी तरीके से चंद्रमा और बृहस्पति यानी कि माता पिता जैसा वो कर रहे थे वैसा ही था। चंद्रमा माता है, बृहस्पति पिता है। जो वो संभाल रहे थे, जो हमें खिला रहे थे, जैसे चाहते थे वो हमें रख रहे थे, अच्छे या बुरा कैसा भी, हम उन माता पिता अच्छे से ही रखते हैं, एक बात की बात कह रहा हूं। लेकिन जैसे ही बच्चा बड़ा होने लगता है वो तर्क करने लगता है सामने देखी हुई चीजों से, और बृहस्पति से उसकी दूरी होती चली जाती है। पिता उसकी आध्यात्मिकता, रिचुअल, बहुत सारी बातें करते हैं। एक उम्र में आके हम चीज इन चीजों को ज्यादा महत्व देते हैं, लेकिन कम उम्र में तो नहीं देते ना। बचपन में हम जब बहुत छोटे होते हैं, जब हमारे बस का नहीं होता, तो हमारा पिता हमारे जीवन में हीरो होता है। लेकिन जैसे ही हम 15-16 साल 17 साल की उम्र में आ जाते हैं या 18-20 में आ जाते हैं, हमारा हीरो बदल जाता है। किसी के लिए फिल्मी दुनिया के हीरे, किसी के लिए राजनेता हीरो बन जाता है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि अपने मित्रों के, अपने फ्रेंड सर्कल के पिताओं को ज्यादा अच्छा समझने लगते हैं, क्योंकि वो अपनी बुद्धि का इस्तेमाल कर ले, करने लगते हैं। बुध और बृहस्पति के फर्क को समझिए। उम्र के साथ साथ बुध पड़ा, बच्चे ने बोलना चालना शुरू किया। माता के पास बच्चा कब तक दूध पीता है? जब तक दांत नहीं होते।
दांत होते ही माता अपनी छाती से नहीं लगा के राजी होती, क्योंकि बच्चा काट लेता है, दर्द होता है। जैसे ही उसमें बुध सम्मिलित होने लगता है, और बुध की उम्र क्या है, चौंतीस पैंतीस से पहले सत्रह, इसी उम्र के आसपास ज्यादातर बच्चे अलग माहौल में ढलते चले जाते हैं। उनमें सोचने विचारने की सांसारिकता, भौतिकता की वस्तुओं को देखने के कारण वो बृहस्पति से दूर हो जाते हैं, यानी कि पिता से दूर हो जाते हैं। वो बृहस्पति की बातों पे ज्यादा ध्यान ना देके सामने जो दिख रहा है उन चीजों पे, अब पिता क्या देगा उपदेश, लेकिन बाहर वो बहुत सारी चीजें ऐसी देखते हैं जिन पे उन्हें ज्यादा भरोसा कायम हो जाता है और उनका मानसिक परिवर्तन होना शुरू हो जाता है। यानी कि बृहस्पति और बुध परमानेंट दुश्मन है, ऐसे समझ लीजिए। अकल क्या है? बुध। वो बच्चा अपनी अकल की कसौटी पे हर चीज को नापतोल कसता है, जानकारियां हासिल करता है और बृहस्पति से दूर होता है जल्दी से जल्दी जितना। बेशक संस्कार हमारे समाज में थोड़े ज्यादा होने के कारण बच्चा अपने घर परिवार से जुड़ा तो रहता है, लेकिन पिता उसके जीवन में हीरो नहीं होता, बदल जाता है उनका हीरो। इस बात को समझिए। वो जो देखता है उन चीजों पे ज्यादा महत्व करता है, सुनी सुनाई चीजों से वो दूर होने जाता है। बृहस्पति और बुध का यही झगड़ा है। बृहस्पति के सुनहरे या पीले रंग में राहु का नीला रंग मिला तो एक नया रंग पैदा हुआ, क्या? हरा, वही तो बुध है। मुश्तरका राहु बृहस्पति, समझ जाइए। और हरे रंग की जो भी वनस्पतियां हैं और हमारे जीवन की जो हरियाली है, जो सुख चैन है, देखने वाले वालने वाली भौतिक बात से जुड़ी हुई चीजें, वो सब बुध से संबंधित हैं। थोड़ा अलग सूत्र, थोड़ा ध्यान करिएगा। बृहस्पति और राहु से, बृहस्पति और राहु से अगर मंगल का संपर्क हो जाए, संयोग हो जाए एक, और दूसरा मंगल का बुध के साथ संबंध हो जाए, इन दोनों सूरत में लाल किताब का सूत्र कहता है कंठी वाला तोता। मंगल और बुध का संबंध हो जाए, कंठी, लाल रंग की कंठी होती है गर्दन पे तोते के, ध्यान करिएगा।
ऐसा तोता अमूमन बृहस्पति की नकल करता है। वो बृहस्पति नहीं है, है बुध ही, लेकिन उसकी नकल करने की जो सहूलियत है वो बढ़ जाती है बृहस्पति की नकल। जबकि आप देखेंगे मंगल बुध के मिलने से कोई सोना तो बना नहीं जो कि बृहस्पति की नकल करेगा, इस बात को समझिए, लेकिन नकल करेगा सोने जैसी बनने की, यानी अपने ऊपर मुलम्मा चढ़ा लेगा, जिसके साथ जाए वैसा हो जाए। और बृहस्पति को मानता भी नहीं है मन से कि ये गुरु है, ये उस्ताद है, लेकिन फिर भी बृहस्पति बनने की कोशिश करता है। जब मंगल का संपर्क बृहस्पति, बृहस्पति और राहु का संपर्क मंगल से हो जाए, माफ करना, या फिर मंगल का संबंध बुध से हो जाए, और मंगल बुध में तो शनिचर मंदे के हालात मिलते हैं, इस बात को भी ध्यान कर लीजिए। और सोना नहीं है लेकिन सोना बनने की कोशिश करता है, नकलची। बृहस्पति यानी कि गुरु की आवाज की नकल, गुरु की आवाज की नकल करता हुआ 35 हरफों वाली मैना को देखता है, निहारता है। जानवरों में पहाड़ी बकरा, परिंदों में चमगादड़ को भी बुध माना गया है। बुध का रंग दो रंग, दो रंगा है। अब मंगल बद की बात होती है, आज बात करूंगा बुध बद और बुध नेक, ऐसे समझ लीजिए। बुध भी दो रंगा है। इंसान और हैवान के बीच अकल का दायरा है। नरम हुआ तो कलई के काम आया और कम मूल्य की वस्तु को भी मूल्यवान बना देगा, और कड़ा हुआ तो सब्ज रंग हीरा बना, जिसके जगान पे रखते ही दम बाहर निकल जाए। गोल अंडा तो लेटा हुआ नरम हुआ, लेकिन खड़ा हुआ तो इतना सख्त कठोर हुआ, मामूली जोर से ना तोड़ा गया। खड़ा अंडा जल्दी टूटता नहीं है। ये बुध के अलग अलग गुण है। मंगल ने बुध की लड़की को औरत नाम दिया। कब? जब महामारी शुरू हुई। सूरज ने बुध के आकार की हदबंदी की। अब बुध ने, सूरज ने बुध के आक-, आकार की हदबंदी कैसे की, ये समझ लीजिए। केतु को बुध के साथ खाना नंबर 6 में दिलवाकर। और बच्चे की नार, जो बच्चा गर्भ में होता है उसकी नार होती है, भोजन मंगल का, नाभि मंगल की, लेकिन नार जो भी गोल वस्तु है वो चाहे न-, नसी तो है ना, वो भी एक नसनाड़ी तो है जिससे बच्चे को जन्म, अ, से पहले गर्भावस्था में भोजन मिलता है। ये भी समझिए, बच्चे की नार को मजबूती दी और गर्मी पैदा की, जिसमें बृहस्पति की हवा बुध के आकार में चारों ओर घूमने लगी, लेकिन बुध की अकल के दायरे के इर्द गिर्द घूमते हुए जांच पड़ताल होने लगी कि आकाश और पाताल के बीच में बने आकार में उस मालिक ने जाने कौन कौन सी चीज छुपाई हुई है। बुध नेक हुआ तो माता धर्मात्मा, ये बहुत गहरा सूत्र है, ध्यान कर लीजिए। किसी भी व्यक्ति का जब तक बुध नेक ना होगा उसकी माता धर्मात्मा प्रवृत्ति की ना होगी, जबकि चंद्र बुध को दुश्मन मानता है। बुध नेक होगा तो ही व्यक्ति की माता धर्मात्मा और नेक स्वभाव की होगी। बुध मंदा होगा तो भी माता पे मंदा असर जाता है, माता धर्मात्मा प्रवृत्ति की ना होगी। बुध बिगड़ा तो अकल बिगड़ी, बुध बिगड़ा तो माता गंदी हुई, चंद्रमा रद्दी हुआ। एक सूत्र है ना, सांप की सांपनी अपने ही बच्चों को खाने लगी, माता गंदी हुई, बुध बिगड़ा तो। बुध का अंडा खाना नंबर नौ से पैदा होता है और यह कुंडली के खाना नंबर दो चार छह में होगा तो खड़ा अंडा होगा, तो उत्तम होगा, नेक होगा, अच्छा होगा। बुध खाना नंबर आठ और दस में लेटा अंडा होगा, इसको कहा गया है ऐसा व्यक्ति विनम्र स्वभाव का होगा, मतलब भेड़ स्वभाव, विनम्र स्वभाव, उसके बोल चालने की क्षमता बड़ी मीठी होगी, विनम्रता भरी होगी उसकी जबान में। बुध खाना नंबर आठ और दस दोनों में, और दस में तो आपको मालूम है कि शनि के घर खाना नंबर दस में बुध, इतना मीठा कि कान भी काट ले फिर भी सुनते रहे व्यक्ति उसकी बातों को, इतना होता है। खाना नंबर आठ और दस में बुध होगा तो ऐसे व्यक्ति की वाणी में बहुत विनम्रता होगी। बुरा अंडा मंदा अंडा खाना नंबर बारह में होगा। बुध अपनी जन्म कुंडली में खाना नंबर एक और सात में माँ लड़की हैं, खाना नंबर तीन और नौ में बुध किसी की माया पर असल अक्स किसका है यह पता ना लगे कि वह कहाँ है। तीन और नौ में।
दूध वाली बकरी बुध खाना नंबर पांच में, यानी कि अच्छा होगा, ऐसे समझ लीजिए, शब्दों को समझिए। पत्तों वाला पेड़, लाल कंठी वाला तोता जो मैना को उपदेश देता है, बुध खाना नंबर ग्यारह का होगा। लेकिन मंदा होगा तो उल्लू का पट्टा होता है बुध खाना नंबर ग्यारह, इस बात को भी ध्यान करिए। एक सूत्र है किताब में कि बुध और शनि साझे घरों में, एक ही दीवार वाले घरों में बैठे हों, तो यानी कि अगल बगल में बैठे हों एक दूसरे घर में बराबर बराबर बुध और शनि, तो किताब कहती है कि ऐसा व्यक्ति सहतीर या गार्डन खड़ी करके ऊपर सहन बनाए, गार्डन में सहतीर खड़े करके ऊपर, आपने देखा होगा बहुत सारे लोग पार्क में, खेत में, खलियान में बांस बल्ली खड़ी करके ऊपर रहने का जुगाड़ कर लेते हैं शौक शौक में, या फिर रहने के अलावा वैसे ही छत सी डाल लेते हैं वो भी। तो बुध का फल जो बुध और शनि साझे घरों में, नजदीक के घरों में, अगल बगल के घरों में अच्छा असर दे सकते थे मित्र ग्रह होने के नाते। अगर ऐसा व्यक्ति अपने गार्डन में, अपने खेत खलियान में ऐसा कोई निर्माण करा ले तो बुध का फल हद दर्जे तक गिरता चला जाएगा, बहुत ज्यादा मंदे असर का हो जाएगा। और ऐसे समय में बुराई कहां से होगी? ऐसे व्यक्ति की बहन बेटी बुआ बर्बाद हो जाएं, तबाह हो जाएं, और सिर में खराबियां जो कि हमारी बुद्धि अकल से संबंधित है पैदा हो जाएं, और ऐसे व्यक्ति की खुद भी जिंदगी तबाह हो जाएगी। हो सकता है कि ऐसा व्यक्ति पागलपन का शिकार हो जाए। बुध शनि आजू बाजू के घर में हो, साझी दीवार के घरों में हो, जहां वो मिल जाते हैं, और वो व्यक्ति किसी मैदान में, पार्क में, गार्डन में अपने या खेत खलियान में इस तरीके के काम अक्सर बहुत सारे लोग करते हैं, इस बात को समझिए। ये एक बड़ी बुराई होगी, बहुत ज्यादा बड़ी। बुध की नाली किसी भी घर से तीसरे घर, देखिए साझी दीवार की बात हो रही थी, अब हम बात कर रहे हैं तीसरा घर, तीसरे घर में तो कोई नहीं मिलता ना। किसी भी घर से तीसरे घर के गृह लाल किताब अनुसार एक दूसरे से नहीं मिलते हैं, इसलिए इनका असर भी नहीं मिलता है। लेकिन इन घरों में बुध हो तो इनका असर मिल जाता है, जिसे बुध की नाली कहा जाता है। और इस नाली का असर भी ज्यादातर अच्छा ही होता है, बुरा नहीं होता।
और ये नाली सिर्फ तीसरा ही नहीं, सातवें घर को छोड़कर हर जगह काम करती है। इस बात को समझ लीजिए, सातवें घर को छोड़कर हर जगह काम करती है। अब इस नाली को थोड़ा और विस्तार दे देता हूं। शुक्र और बुध दोनों इकट्ठे होने पर अच्छा असर देते हैं, और दोनों का शुक्र बुध का घर पक्का कौन है? खाना नंबर सात। अब अगला सूत्र समझिए, यह दोनों अलग अलग घरों में बैठे हों और दोनों अपने से सातवें घर में हों तो दोनों का फल रद्दी होगा। शुक्र वाली क्लास में बताया था, ध्यान करिए। शुक्र और बुध दोनों अलग अलग घरों में हों लेकिन सातवें घर वाली शर्त ना हो, यानी कि दोनों सातवें घर वाली कंडीशन से छोड़कर किसी दूसरे जगह बैठे हों, तो बुध जिस घर में बैठा होगा उस घर के सभी घरों का असर शुक्र कहीं भी हो अपनी नाली के माध्यम से शुक्र के असर में मिला देगा बुध, यानी कि दोनों घरों का असर शुक्र पर होगा। क्या ये सूत्र क्लियर है? नहीं हुआ तो कोई दोहरा दीजिए, मैं दोबारा बोल देता हूं।
नहीं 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 हुआ।
हाँ, मैं दोबारा बोल देता
सर तो एक बार और।
सर एक बार और बोल दीजिए सर।
हूं। हाँ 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 हाँ, ये बुध की नाली बोली जाती है। मान लीजिए, वैसे तो किताब में एक उदाहरण दिया है, पहले वो ही बोल देता हूं। बुध तीन में हो तो उस समय नौ और ग्यारह घर खाली ही अच्छे होते हैं, बुध सोया हुआ होगा तो बुरा असर ना होगा। लेकिन अगर बुध तीन में हो और बुध के साथ मंगल हो और शुक्र नौ में हो तो बुध, अब देखिए शुक्र और मंगल में कोई शत्रुता नहीं है, मंगल शुक्र के साथ मिलके मसनू यानी कि बनावटी चंद्रमा बना देता है, लेकिन वहां पे कंडीशन क्या है, इसमें केतु और शनि का असर ना हो, मतलब दृष्टि आदि कोई संबंध ना हो। अब दूसरा सूत्र, बुध तीन में हो तो नौवें ग्यारहवें घर में कोई ग्रह ना हो तो अच्छा, लेकिन बुध के साथ मंगल तीसरे घर में हो और शुक्र नौवें घर में हो, तो अब बुध अपनी नाली से, यहाँ सातवें घर का कॉन्सेप्ट ये स्पेशल है, लेकिन मैं जो बोलूँगा वो सातवें घर के अलावा बोलूँगा अभी, लेकिन मैं सातवें घर का पहले बता रहा हूँ और यहाँ सातवें का है। तो बुध है ना, मंगल की खुद तो सहायता देगा शुक्र को, और मंगल की भी सहायता शुक्र को पहुँचा देगा, क्योंकि मंगल और शुक्र दुश्मन नहीं है। एक ये सूत्र हो गया। अब दूसरा सूत्र समझिए। मान लीजिए बुध पाँचवें घर में है, अब एक और सात के अपोजिट चल रहा हूँ। अब पाँच से सातवां कौन सा है? ग्यारहवां। ग्यारहवें में शुक्र ना हो, वो एक स्पेशल कंडीशन थी, मंगल बुध तीन और शुक्र नौ, इससे अलग चल रहा हूँ। अब शुक्र बारहवें घर में हो तो आप कहेंगे कि ये तो टक्कर हो गई, पाँच से बारहवां काउंट करेंगे तो आठवां घर बनता है। या फिर लगन में हो जाए, अब सातवां संबंध नहीं है, तो बुध के साथ जो मित्र ग्रह होंगे शुक्र के भी, यानी कि उन्हीं का असर मिलाएगा। लेकिन अगर बुध के साथ शत्रु ग्रह हो शुक्र के, जैसे राहु हो या सूरज हो बुध के साथ, तो ना तो बुध नाली मिलाएगा और ना शुक्र मिलने देगा। बाकी बुध अपनी नाली शुक्र से जोड़ेगा, बुध शुक्र को मदद देगा, और कोई ऐसा ग्रह बुध के साथ हो जो शुक्र का भी मित्र हो तो उसकी भी मदद शुक्र को दिलवा देता है। लेकिन यह सूत्र काम करता है बुध पहले घरों में, शुक्र बाद के घरों में। यह है सारा किस्सा। अब हो गया क्लियर? चलिए अब थोड़ा और आगे बढ़ जाते हैं। और दोनों घरों का ही अच्छा असर दे देता है। शुक्र अपना असर बुध के घर में नहीं मिला सकता, बुध मिला सकता है, ये भी ध्यान कर लीजिए। फिर दोनों घरों में शुक्र का अच्छा असर आ जाएगा, क्योंकि ये सारा किस्सा मित्र ग्रहों से संबंधित है, ये भी ध्यान करिएगा।
शुक्र के मित्र हों, और शुक्र अपना असर बुध के घर में नहीं मिला सकता, लेकिन बुध अपना और अपने साथ के ग्रहों का असर शुक्र में मिला देगा और शुक्र का असर बुध के घर वाला खाना उसके असर में मिलके बदल जाएगा, यानी कि नेक हो जाएगा। ऐसे एक और सूत्र समझिएगा, जब कभी, ये बहुत खास कॉन्सेप्ट है, किताब में इतनी आसानी से समझ में नहीं आएंगे, है सब किताब का ही, तो थोड़ा सा गौर करिएगा, समझ में ना आए तो दोबारा पूछ लेना आप लोग। जब शुक्र के घर का राज हो या फिर राशि नंबर के ग्रह बोलने का समय आ जाए, तो शुक्र बैठा होने वाले घर में बुध बैठा होने वाले घर के ग्रहों का असर मिला हुआ माना जाएगा। मैं दोबारा बोल देता हूं, जब कभी शुक्र के घर का राज हो, शुक्र के घर के राज का मतलब समझिए, शुक्र के घर में, जिस घर में शुक्र बैठा हो वो एक्टिव हो, तभी तो राज होगा। छत्तीस साल चक्कर के अनुसार पकड़ लीजिए। उस समय या फिर राशि, मतलब वो ही निकल के आता है, राशि के ग्रह बोलने का समय आ जाए तो जहां शुक्र बैठा है, शुक्र बैठे वाले घर में बुध बैठा होने वाले घर के ग्रहों का असर मिला हुआ माना जाएगा, जब शुक्र बैठा घर एक्टिव होगा तब। लेकिन अगर बुध के घर का राज हो, यानी कि बुध के घर का राज हो, यानी कि बुध जहां बैठा है वो घर एक्टिव हो, या फिर वो राशि एक्टिव हो और उनके बोलने का समय आ जाए, तो बुध का असर अपने साथ के, जो बुध के साथ ग्रह बैठा है, अपने साथ के ग्रह के असर के साथ होगा और इसमें शुक्र का असर नहीं होगा।
शुक्र पहले घरों में, बुध बाद के घरों में, तो राहु मंदा होगा। बुध शुक्र मुश्तरका यानी कि एक साथ होंगे तो शनि नेक होगा और केतु के भी अच्छे फल मिलेंगे। और खास तौर से जब बुध शुक्र को देखेगा तब भी केतु के नेक फल मिलेंगे। बुध और शुक्र के घर में असर मिलाने के समय बुध शुक्र से पहले घरों में बैठा हो, दोबारा बोल रहा हूं, बुध शुक्र के घर में असर मिलाने के समय बुध शुक्र से पहले घरों में बैठा हो, मतलब बुध पहले शुक्र बाद में, मतलब वही है, तो बुध का अपना जाति असर बुरा नहीं होगा, भला बुध का भी, बुध पहले शुक्र बाद, तो बुध का भी अपना जाति असर, खुद का असर नेक होगा, ऐसे समझ लीजिए, बुध पहले शुक्र बाद में। और इस तरीके की जब मिलावट हो रही है बुध की नाली की, तो बुध के घर में, बुध के साथ, बुध के घर में भी और बुध के साथ भी कोई दुश्मन ग्रह हो तो शुक्र उसको अपना असर मिलाने ही ना देगा, उस समय बुध की नाली ही बंद हो जाएगी। यानी कि शुक्र को अब बुध की मदद ना मिल रही होगी और शुक्र पागल हो जाएगा। ये सूत्र क्लियर हो गया? मैं दोबारा बोल देता हूं, बुध के घर और बुध के साथ शुक्र का दुश्मन हो तो शुक्र असर मिलाने नहीं देगा, बुध की नाली बंद हो जाएगी, यानी कि बुध भी असर नहीं मिला पाएगा। लेकिन अगले शब्द क्या थे? बुध के घर। अब बुध के घर कौन से हैं, इस बात को ध्यान करिए।
तीन और छह सर।
पक्का घर सात भी है, छह भी है, तीन भी है। इन घरों में कोई शुक्र का दुश्मन बैठा हो तब भी बुध का जो नाली का असर जो नेक हालात में शुक्र को मिलता है नहीं मिलेगा। और अब शुक्र ज्यादा पगला जाएगा, यानी कि शुक्र अच्छे घर में बैठ के भी और दूसरे माध्यमों से, कंडीशन से भी नेक होते हुए भी शुक्र का अच्छा फल ना होगा। ये थोड़े शब्दों में बड़ा उलटफेर है, तो थोड़ा सा मैं इसलिए कह रहा हूं इस वीडियो को भी आप लोग दो तीन बार सुनिएगा, लेकिन ये ग्रामर क्लास में ही जाएगी, ये भी ध्यान करिएगा, ये क्योंकि ग्रामर क्लास से संबंधित है।
ये है बुध का असर जब शुक्र को नहीं मिलेगा तो शुक्र पगला जाएगा, और बुध के घरों में या बुध के साथ जब शुक्र का दुश्मन होगा तब ये बुराई आ जाएगी। शुक्र और किन्हीं हालात से अच्छा नेक होके बैठा होगा तब भी कोई शुक्र के अच्छे फल ना मिलेंगे। अब शुक्र के अच्छे फल ना मिलेंगे तो व्यक्ति के जीवन में लग्जीरियस ना होगी, शौक मौज चाव उमंग, पति पत्नी के सुख ना होंगे, साझेदारी के सुख ना होंगे, गृहस्थ मंदा होगा। हो सकता है कि जीवन साथी की सेहत पे भी मंदा असर चला जाए। शुक्र को हर हालात में बुध की मदद चाहिए, ये ध्यान कर लीजिए। ये इससे संबंधित बातें हैं।
अगर बुध शुक्र की युति और छठे में शुक्र सूर्य है तो भी नहीं, सूर्य तो शुक्र खराब होगा ना
कुछ मात्रा में, क्योंकि वो खुद मिल रहे हैं और उनके मिलने से शनि का अनेक फल आ जाता है,
हम्म।
समझ रहे हैं? तो कुछ मात्रा में वहां भी, लेकिन नाली वाले में ज्यादा घोटाला है, इस तरीके से कम है, लेकिन है घोटाला ही। इसको भी हम कोई बहुत अच्छा योग नहीं कहेंगे, हाँ ठीक ठाक कह सकते हैं, ज्यादा फायदा नहीं। बस ये है कि शुक्र पगलाया ना होगा, शुक्र पगलाया ना होगा, जो आपके कॉन्सेप्ट की बात है।
शुक्र पहले बुध, बाद में तो राहु मंदा।
लेकिन जो मेरे कॉन्सेप्ट की बात है नाली से संबंधित, वहां शुक्र पगला जाएगा। और वहां की मैंने कितनी बुराइयां बता दी, जीवन साथी से संबंधित, लग्जीरियस लाइफ, शारीरिक स्वास्थ्य कई जगह। और उस समय जीवन, जीवन साथी जो हो ऐसे व्यक्ति का, उसमें भी कोई मंद योग बन जाए तो साहब फिर बीमारी पकड़ लेगी बड़े स्तर पे। तो मैं इसीलिए तो एक बात कहता हूं कि किसी परिवार में बड़ा घल्लूघारा हो रहा हो, कोई भारी बीमारी बड़े स्तर पे हो, कारो, कारोबार बिल्कुल डैमेज हो गया हो, औलाद से संबंधित बड़ी समस्या हो, मतलब बड़ी दिक्कतें हो, तो एक जन्म कुंडली मत देखिए, उस परिवार के सारे टेवे देखिए। क्लाइंट कई बार क्योंकि ज्यादा पैसे अफोर्ड नहीं कर सकता, तो थोड़ी हम लोग गुंजाइश कर लें, फिर हमें भी तो चार पांच टेवे मिल सकते हैं ना, तो थोड़ी सी हम भी गुंजाइश कर लें, बीस तीस चालीस परसेंट पचास परसेंट जो भी लेस दे सकते हैं दे दें उसको। पूरे तरीके से ट्रीटमेंट संभव ना होगा। अब जैसे आज का ये एक उदाहरण दे देता हूं, मेरी स्टूडेंट है, मैं नाम नहीं लूंगा उनका, वो चाहे तो बोल दें, मैं नहीं लूंगा। वो अभी एक दो दिन पहले मेरे पास आए थे अपने पतिदेव के साथ। छह आठ महीने पहले मैंने उनसे, उनसे बात हुई थी।
तो उनके घर के दो तीन फ्लोर हैं, तो उनके नीचे वाले फ्लोर में जो उनका परिवार जो दूसरा है, मतलब देवर वगैरह, उनको कैंसर जैसी समस्या हो गई है। और वो कुंडली आज भी मेरी उनसे बात हुई है, बहुत बेचैनी वाली है, मतलब कि मैं बात करते करते उपाय नहीं बताऊंगा, बहुत सोच समझ के उपाय बताऊंगा। और डॉक्टरों ने उनका ऑपरेट भी मेरे ख्याल से अभी हफ्ते दस दिन में ही बोला हुआ है, शायद तेईस तारीख बोला था उन्होंने,
जी जी सर।
तेईस ही बोला है ना।
जी।
तो मैंने उनको कहा कि ये एक टेवे की प्रॉब्लम, और उसमें एक वास्तु का भी दोष था कि नॉर्थ ईस्ट में उनके घर में टॉयलेट है। और कुछ माह पहले मैंने इन्हें पूछा था कि नॉर्थ ईस्ट में टॉयलेट है, लेकिन उनके यहाँ हर प्रकार की मतलब सुख है। लेकिन मैंने कहा कि कभी भी प्रॉब्लम, ये हमारी गर्मियों में बात हुई थी बहन जी, ऐसे ही है ना,
जी। जी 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 सर।
गर्मियों में, तब आपको बिल्कुल अनुमान नहीं था, लेकिन आज छह आठ महीने ही गुजरे हैं
जी।
और
राहु की महादशा शुरू होते ही राहु का ही अरसा है।
कोई भी ग्रह अपनी असर मियाद के वक्त ही तो अपनी बुराई देगा, बात समझिए।
जी।
प्रदीप भाई कैंसर कहाँ गले में है, कहाँ पर बताएंगे प्लीज?
ब्रेन में, ब्रेन, दिमाग।
जी ठीक है।
तो मैंने कहा उनके पत्नी, बच्चे जिनको कैंसर हुआ है, उनके माता पिता, सबके टेवे देखिए। तो इन्होंने थोड़ी सी मेरे से चर्चा की थी, सबके टेवों में वो बड़ी प्रॉब्लम दिख रही थी कि इनके घर में विपदा आने वाली है। मैं इसलिए कहता हूं कि थोड़ा कंप्रोमाइज हम कर लें, थोड़ा कंप्रोमाइज हमारे क्लाइंट कर लेंगे।
जी। जी सर।
इलाज तो डॉक्टर ने ही करना है, लेकिन हम उनकी रिकवरी की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। लेकिन एक बात ध्यान करिएगा कि हम खुदा नहीं है, सांसें नहीं बढ़ा सकते, हम सिर्फ कोशिश कर सकते हैं। और डॉक्टर भी कह देता है कि मैं अपनी कोशिश करूंगा, आप परमात्मा से दुआ करिए।
जी सर, बहुत मतलब मुश्किल ही लग रहा है सब कुछ।
तो उनके माता पिता का, उनके बेटे का, उनकी वाइफ के, सबके टेबे में दिक्कत दिखेगी। लोग एक टेवा दिखाते हैं। आप सब लोगों को मैं कई बार कह चुका हूं कि टेवों, पूरे परिवार के टेवे उठाइए, थोड़ी सी बड़ी मुसीबत हो, छोटी मोटी मुसीबत को तो देखिए बात अलग है, बड़ी मुसीबत के समय व्यापार में बहुत बड़ी हानि है, कोई बहुत बड़ी बीमारी हारी हो गई है, बहुत बड़े कष्ट हैं जीवन में, कई बार पूरा का पूरा बर्बाद हो जाता है परिवार, उसमें चार कमाने वाले होते हैं, तीन कमाने वाले होते हैं, सब डैमेज हो जाते हैं, सबका कारोबार डैमेज हो जाता है। ऐसे समय में अब एक सूत्र हम कहते हैं कि किसी का पिता के जीवन में दिक्कत आ रही है, पिता की डिटेल नहीं है, तो हम कह देते हैं ना भैया अपने बच्चे की डिटेल दे दीजिए।
उनके पूरे परिवार की डिटेल मांग लीजिए। पत्नी के टेबे में शुक्र मंदा होगा, बेटा बेटी के टेबे में बृहस्पति मंदा होगा, भाई के टेबे में मंगल मंदा होगा, माँ बाप के टेबे में केतु मंदा होगा। अब इनके कॉमन उपाय तो होते नहीं।
तो बेटे के टेवे में गुरु और अ, सूर्य दोनों पिट रहे हैं इस वर्षफल में।
बात समझने की कोशिश करिए।
जी।
पिता के टेबे में केतु मंदा होगा तो दिक्कत
जी।
इसमें ज्यादातर लेडीज को प्रॉब्लम आता है।
परेशानी किसमें?
ये जो आपने कंडीशन बोली नॉर्थ ईस्ट में टॉयलेट है,
नहीं, एक्चुअली नॉर्थ ईस्ट में इनके टॉयलेट था और मैंने तो छह आठ महीने ही पहले बोल दिया था कि आपका
हाँ, लेडीज लेडीज को ज्यादातर प्रॉब्लम आती है, ऐसा है?
नहीं, लेडीज को नहीं, घर के बड़े को ज्यादा, बड़े को ज्यादा आने के चांस होते हैं।
बुजुर्ग, ठीक है।
घर का मुख्य मुखिया, बड़े का मतलब ये नहीं है कि जो कमा का, हाँ बिल्कुल, मेन चीज ये है, इसको ज्यादा फोकस करिए।
ब्रेड बटर ओनर।
तो हम लोग अगर कोशिश करें, थोड़ा सा हम गुंजाइश करें, थोड़ा हमारे क्लाइंट लोग गुंजाइश करें, देखिए आप उनको रिलैक्स देंगे, वो चार जगह आपकी तारीफ करेंगे, आपका नेम फेम भी होगा, चार जगह से और भरपूर पैसा आ जाएगा। थोड़ी थोड़ी गुंजाइश रखिए, हमेशा इसी नीति को अपनाना,
जी।
क्योंकि एक टेबे में बड़ी बुराई हो ही नहीं सकती जब तक उसके परिवार के और टेबों में, और वो सब लोग पैंतीस साल चक्र के अनुसार उन्हीं मंदे ग्रहों में जीवन गुजार रहे होंगे उस समय। सिंपल सा सूत्र है, बिल्कुल इस बात को ध्यान कर लीजिए। लेकिन एक सूत्र और दोबारा बोल देता हूं, अब इसी तरीके की मिलावट के समय बुध के साथ शुक्र के दोस्त हों तो शुक्र इस बुध की नाली को या इस बुध के असर को स्वीकार कर लेगा प्रेम से, और बड़ा अच्छा नतीजा हो जाएगा। इस बात को समझिए। और हो सकता है कि ऐसी मिलावट में राहु केतु दोनों का असर हो। हो सकता है कि ऐसी रुकावट के समय, अ, हो सकता है कि ऐसी मिलावट के समय राहु केतु का असर भी शामिल हो। लेकिन यह स्थिति कब होगी? जब राहु केतु भी अपने से सातवें घर में हो और बुध और शुक्र भी अपने से सातवें घर में हो, तो इसका नतीजा न-, मंदा होगा। इस बात को समझिए, तो मंदा होगा। और सातवें वाली नाली वैसे भी अच्छी नहीं कही गई है, ऐसे समझ लीजिए। और बुध शुक्र के बाद के घरों में हो, उस समय राहु केतु का दौरा आ जाए। अब इस दौरे को समझना, राहु केतु में से कोई भी खाना नंबर एक में आ जाए। इस दौरे का मतलब ये नहीं है कि पैंतीस साल चक्र के अनुसार राहु का बयालीस साल, नो। जब बुध शुक्र से बाद के घरों में हो और शुक्र पहले घरों में हो और राहु केतु का दौरा यानी कि लगन में आ जाए, यानी कि कोई भी एक राहु या केतु में से तख्त पे बैठा हो, उस समय ऐसे जातक पे बहुत भयानक आपदा, बहुत मंदा जमाना, एक प्रकार का मौत नहीं तो गर्दिश होगी। बुध बाद में शुक्र पहले, और उसी समय राहु या केतु कोई भी लगन में राजा बन के सिंहासन पे आरूढ़ हो जाए, ये बहुत बुरा जमाना होगा।
सर ये एक एक लाइन की कंडीशन क्या है कि बुध केतु और राहु एक लाइन में आवे तो आम आदमी की मृत्यु हो जाती है,
वो भी ऐसा कुछ है, अभी दिमाग में नहीं है, लेकिन ऐसा भी है।
ऐसा कुछ है,
हाँ, ऐसा कुछ सुना है, अभी दिमाग में नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल, मैंने भी सुना है, लेकिन किताब में ऐसा नहीं है, लेकिन कुछ विद्वानों से ऐसा सुना है, लेकिन इसका पूरी थ्योरी पता नहीं, तो इसलिए उसको बोलूँगा नहीं।
मैंने भी सुना है।
दृष्टि में आ जाए जी, केंद्र में आ जाते हैं जब बुध राहु केतु दृष्टि केंद्र में आ जाते हैं, जब केंद्र में। ये।
हाँ, ये बात सही है, ये बराड़ जी ने बिल्कुल सही पकड़ी बात, ऐसे ही है, ऐसे ही है, यही है, यही है।
मतलब चार सात दस एक में आ जावे।
हम्म। लेकिन राहु केतु एक में होते समय भी बुध पहले और शुक्र बाद में हो तो मंदा समय मंदा जमाना ना होगा, इस बात को ध्यान कर लीजिए। राहु केतु एक में होते समय शुक्र पहले बुध बाद में, तो बहुत भयानक जमाना होगा।
पहले।
लेकिन राहु केतु में से कोई भी लगन में सिंहासन पे बैठ जाए और बुध पहले घरों में और शुक्र बाद के घरों में हो तो मंदा नहीं होगा।
तो
और अगर मंदा जमाना हो भी जाए तो सिर्फ उतने ही समय होगा जितने समय राहु या केतु कोई भी जो लगन में आया था वो लगन में खाना नंबर एक सिंहासन पे बैठा हो, बस। अगर हो भी जाए, पहले तो होगा नहीं, और हो भी जाए तो सिर्फ इतने वक्त के लिए होगा, उस समय के लिए।
ये बुध की नाली का जो बड़ा खास फायदा है वो मंगल से संबंधित है। बुध की नाली का जो बड़ा फायदा है वो मंगल से संबंधित है। आपने देखा होगा कई बार ऐसा होता है कि मंगल को सूरज की मदद मिलती हुई नजर आती है, या फिर चंद्रमा का साथ मिलता हुआ भी नजर आता है। उस समय इस नाली की वजह से मंगल को मदद मिल जाती है। इस नाली की वजह से मंगल को मदद मिल जाती है। यानी कि इस तरह मंगल जो सूरज या चंद्रमा के बिना, जो कि मंगलवध होता है, ध्यान करिए, मंगल नेक हो जाता है। इस बुध की नाली का बड़ा संबंध मंगल से भी है। लेकिन ये असर कब होगा? जब बुध के साथ चंद्रमा या सूरज उसी घर में हो या उसमें इसका असर मिल रहा हो, ये भी ध्यान कर लीजिए। अकेला बुध अगर नाली से असर डालता है तो मंगल का फल, अकेला बुध अगर, अब मैंने क्या बोला, बुध के साथ चंद्रमा या सूरज, वो एक अलग संबंध हो गया। लेकिन अगर अकेला बुध नाली का असर डालता है तो मंगल का फल, यानी कि मंगल बुध जो उनके संबंध घर अनुसार और दूसरे कंडीशन के अनुसार होंगे उस अनुसार होगा। मित्रता भी हो सकती है, शत्रुता भी हो सकती है, ऐसे समझ लीजिए। मंगल की मदद के बिना औलाद, या यूँ समझ लीजिए मंगल की मदद के बिना शुक्र की औलाद कायम नहीं रहती। बुध जब मंगल के साथ होता है तो वो लाल कंठी वाला तोता होता है, वह खुद उठकर मंगल को साथ लेकर अपनी नाली के द्वारा, अपनी नाली के माध्यम से शुक्र में अपना और मंगल का असर मिला देता है। इससे शुक्र की औलाद कायम होगी, यानी कि टेवे वाला व्यक्ति लावल्द ना होगा। और अब इस हालात में बुध शुक्र आगे पीछे होने की भी कोई शर्त नहीं है, लेकिन भला असर जरूर होगा, बुरा ना होगा, ये भी सत्य है।
और इसका कारण भी समझ लीजिए। इसका कारण क्या है कि शुक्र के जो पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, तीन साला जो होता है पैंतीस साला में, उसमें पहला साल में मंगल का अपना असर मिलाना ही मिलाना है। शुक्र में मंगल पहला साल। बुध की नाली से सातवें घर में होने की दृष्टि से शुक्र में एक और मंगल बुध आ मिलता है। बुध की नाली से सातवें घर में होने की <clears throat> जो नजरिया है उसमें शुक्र में एक और मंगल बुध आ मिलता है। शुक्र में बुध का असर मिला हुआ ही माना जाता है, क्योंकि शुक्र की पच्चीस में
सर माउथ पीस थोड़ा नजदीक कर लो।
अच्छा, क्योंकि शुक्र में पहला साल मंगल से संबंधित होता है और बुध के असर के बिना शुक्र पागल होता है। और किताबी शब्द को अगर व्याख्या करके बोलूं तो उसका मतलब ये होगा, जिस प्रकार कोई औरत अपने साथी के प्रेम के बिना विक्षिप्त हो गई हो, पागल अवस्था में आ गई हो, मंगल का प्रभाव ना हो तो औरत पूर्ण नहीं होती, अपूर्ण होती है। और शुक्र भी अपना फल देने में बेकार, असमर्थ हो जाता है। और बुध में अगर शुक्र का असर ना हो तो वो एक ऐसा पौधा है जिसमें फूल तो लगते हैं लेकिन फल नहीं। बुध के दांत आप सभी जानते हैं, दांत हमारे बुध से संबंधित हैं। दांत कायम हो तो बृहस्पति की हवा यानी कि औलाद कायम करने की ताकत पर काबू होता है, कंट्रोल होता है। मंगल भी साथ देगा जब तक दांत नहीं निकलते। चंद्रमा मदद करता है, मतलब माता का दूध। जब दांत निकलते हैं तो अन्न यानी कि शुक्र का साथ होता है। बुध हो तो शुक्र खुद ब खुद आ जाएगा, मिल जाएगा। लेकिन जब दांत आकर चले गए तो मंगल और बुध का साथ शुक्र को नहीं मिलेगा। इसलिए मैंने बोला कुबते बहा, खत्म। अगर औलाद नहीं हुई है, बेशक व्यक्ति की कम उम्र है, दांत खत्म, तो उसमें फिजिकल रिलेशन बनाने की क्षमता नष्ट हो जाएगी, तो आगे की ओर कोई कार्रवाई बैठ ही नहीं सकती सही।
और मंगल और बुध का साथ शुक्र को नहीं मिलेगा, ना ही बृहस्पति पे काबू होगा। अब दांत गए तो औलाद नहीं होगी, तो ऐसा व्यक्ति फिर बे औलाद यानी लावल्द होगा। शनि सूरज बाप बेटे हैं लेकिन आपस में झगड़ते रहते हैं। इसी तरह बुध और बृहस्पति भी बाप बेटे हैं लेकिन आपस में झगड़ते रहते हैं। इनकी लड़ाई का, आपस की इनकी लड़ाई का ही जो संबंध है उसी को शत्रुता और मित्रता कहा गया है। बृहस्पति राहु मुश्तरका, बृहस्पति राहु मुश्तरका बुध, अगर बुध कायम तो शुक्र और मंगल का बुरा असर नहीं होगा। बुध कायम, ये समझ लीजिए। अब कायम कब होता है ये बताइए, कोई भी बता दीजिए। कायम, बुध कायम का मतलब क्या होगा बताइए।
बहन बेटी बुआ हो सर तो कायम हुआ।
बराड़ जी आप बोलिए,
दांत कायम।
बुध कायम कब होगा या शनि कायम कब होगा या मंगल कायम कब होगा?
सर किसी की दृष्टि में ना हो अपने उच्च नीच राशि के हिसाब से।
अच्छा कायम हो ठीक है, दुश्मन हो, ठीक है।
बिल्कुल साफ सुथरा बैठा हुआ ग्रह कायम होगा। वो रिश्तेदारों का होना अलग चीज है, कायम होना अलग चीज है। जब कोई ग्रह कायम करने के लिए बोला गया है तब उसकी वस्तु स्थापित करना या उससे संबंधित रिश्तेदार से मदद लेना, यानी कि उसकी सेवा करके उसका आशीर्वाद लेना, वो अलग है दिव्या जी। कायम होना कुदरती रूप से अलग है, ठीक है, दोनों में बड़ा फर्क है कि इसको कायम करें,
ओके सर, ओके। Okay sir. हम्म हम्म
है ना। जब पिता नहीं है तो बृहस्पति को कायम करें कहा जाता है ना, तो कैसे?
हम्म, हाँ जी।
पिता का सोना उनके जिस्म का पड़ा हुआ अपने जिस्म पे डाल लें, पिता का बेड इस्तेमाल करें, पिता की कुर्सी टेबल इस्तेमाल करें, इस तरीके से भी कायम होता है। और ये चीजें भी नहीं है तो पिता के नाम से सोना डाल लें। ऐसे कायम करना अलग चीज है और कुदरती रूप से कायम होना अलग चीज है। लाल किताब इतनी आसान नहीं है, इसीलिए पचपन छप्पन लोग आए और अभी तक सिर्फ बयालीस बचे हुए हैं। इसको बड़ा ध्यान लगा के एकाग्रता के साथ सुना समझा जाता है, इतनी आसान चीज नहीं है। और मैं तो कह रहा हूं बुध और बृहस्पति का झगड़ा तो जब तक ये दुनिया जहान है ऐसे ही चलता रहेगा, क्योंकि दोनों विपरीत ताकतें हैं और दोनों एक दूसरे को काटती हैं। इसको समझिए।
<coughs> बृहस्पति राहु मुश्तरका बराबर बुध। बुध कायम होगा तो शुक्र और मंगल बुरा असर नहीं देंगे। मंगल बद और बुध यानी कि शनि नीच फल का होगा। मंगल और बुध, ऐसा बुध बृहस्पति बनने की यानी कि नकली बृहस्पति बनने की कोशिश करेगा कंठी वाला तोता, जो सबकी नकल करे बृहस्पति की भी। और बुध तो जिस घर में होता है उस घर का असर लेने की, उस घर से संबंधित बनने की कोशिश करता है। बुध खाना नंबर एक में हो तो सूरज बनने की कोशिश करता है, बुध खाना नंबर दो में हो तो बृहस्पति बनने की कोशिश करता है, एक में सूरज, तीन में मंगल, ऐसे समझिए। बुध नौ में हो तो बृहस्पति बनने की कोशिश करता है, नकलची है, बहरूपिया है बुध, ऐसे समझिए। मंगल बुध इसीलिए बोला कि एक प्रकार से नकली बृहस्पति बनने की कोशिश करेगा कंठी वाला तोता, लेकिन असली बृहस्पति की क्वालिटी तो ना दे सकेगा, यानी कि अपना असर तो नहीं दिखा सकेगा। मंगल को बुध मंगल बद बनाएगा जब सूरज की मदद ना हो मंगल को, इस बात को समझिए, वरना बुध चुपचाप बैठा रहेगा। मंगल का फल अमूमन नेक होगा, लेकिन बुध छुपी दुश्मनी जरूर करेगा। बुध जमा शुक्र मुश्तरका सूरज, सूरज बुध के साथ अच्छा असर और अपने जीवन साथी पे और भी ज्यादा अच्छा असर। बुध और राहु आपस में मित्र हैं, लेकिन एक साथ हों तो अच्छे नहीं है, कभी भी कहीं भी अपनी बड़ी बुराई पे आ सकते हैं, इस बात को समझिए, क्योंकि किसी भी वर्ष फल में कहीं भी मंदे घरों में जा सकते हैं। दोनों अलग-अलग खाने में हों और उनमें दृष्टि संबंध बन रहा हो तब भी दोनों का फल मंदा होगा, बुध राहु, लेकिन मित्र हैं, इस बात को समझ लीजिए। और बुध और राहु अलग-अलग होते हुए भी अपने मंदे घरों में हो, जैसे कि बुध के लिए तीन आठ नौ बारह इनमें हो और राहु एक पांच सात आठ ग्यारह में हो। भैया कौन है ये म्यूट, अरे किसने दरवाजे खोले हैं, क्या हो गया भैया, आप आते ही क्यों हैं, मत आया करो भाई। अगर आपने अपने घर के पीछे की आवाजें सुनवानी है मत आया करो।
बुध और राहु बहुत अच्छे मित्र हैं, लेकिन दोनों का साथ होना भी अच्छा नहीं, दोनों का अलग अलग घरों में बैठ के दृष्टि संबंध बनना भी अच्छा नहीं। और जन्म कुंडली में दोनों का एक ही समय में मंदे घरों में, यानी कि बुध तीन आठ नौ बारह और उसी समय राहु एक पांच सात आठ ग्यारह में हो, तो ये बड़ा मंदा जमाना होगा, पागल खाना, जेल खाना, बीराना जैसे बुरे हालात पैदा कर देगा। बुध पहले घरों में और बृहस्पति बाद के घरों में हो तो चौंतीस साल उम्र तक बृहस्पति का असर अच्छा, और चौंतीस साल बाद बृहस्पति का असर मंदा, और बुध का असर शुरू हो जाएगा, वो भी मंदा होगा। बृहस्पति बाद के घरों में और बुध पहले घरों में हो तो उलट जाएगा असर, यानी कि चौंतीस साल उम्र तक बृहस्पति मंदा और बुध नेक होगा, और फिर बुध मंदा, बृहस्पति का जमाना। लेकिन इसमें पैंतीस साल चक्र का जो दूसरा जमाना है वो मंदा होगा। बुध शुक्र का तो मित्र है, लेकिन बुध मंगल के साथ हो जाए तो शुक्र को अपना शेर का दांत दिखाता है और शुक्र को कई बार डराता भी है, भयभीत भी करता है। लेकिन इसके अपोजिट मैंने एक शब्द बोला था, मंगल बुध तीन और शुक्र नौ, वो एक अलग कंडीशन है। जबकि मंगल शुक्र का दोस्त है, लेकिन बुध इतना शातिर अपनी अकल का इस्तेमाल करता है कि शुक्र को भी डराने लग जाता है, क्योंकि बुध की एक क्वालिटी है, बुध हमेशा ताकतवर का साथ देता है। अब सूरज बुध शुक्र मुश्तरका में जो बड़ी प्रॉब्लम आती है उसका कारण क्या है? शुक्र के सामने सूरज बहुत ज्यादा बलशाली है, बलवान है। बुध बेपेंदे का लोटा है, शुक्र की तरह, शुक्र का साथ छोड़ के सूरज के साथ मिल जाता है, शुक्र का नाश करा देता है। समझिए बात को। वैसे ही बुध मंगल के साथ भी हो तब भी इस तरीके का कांड कर देता है कि शुक्र को ही डराने लग जाता है, मतलब गाय पे ही हमला कर देगा। और जबकि मंगल भी शुक्र का दोस्त है, यानी कि अब बुध मंगल को भी बेवकूफ बना के शुक्र पे हमला एक प्रकार से कर देता है। अकेला बुध हो, हर प्रकार से अकेला, कोई भी दूसरे ग्रह का असर ना हो, तो अपनी सत्रह साला जो मियाद है, अपनी सत्रह साला मियाद तक कोई भी भला या बुरा असर ना देगा। बुध अकेला सत्रह साल तक अपना कोई असर ना देगा।
लेकिन ऐसा व्यक्ति दूर दूर देश के, दूर दूर प्रदेश के अगर व्यापार करे तो लाभ बेशक दे दे। लेकिन समस्या है कि सत्रह साल का बच्चा ऐसे कहाँ व्यापार करता है, इस बात को समझिए। बुध को राहु या केतु का साथ मिल जाए तो मौत की निशानी होगी, खासकर जब बुध के राहु या केतु से संबंध हो और राहु केतु का दौरा शुरू हो जाए। अब बराड़ साहब, आप अपना वो कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए जो आपने बोला था मंदा जमाना, वो कब होगा? केंद्र के घरों में क्या कंडीशन थी, मेरे दिमाग में पूरी है नहीं, मैं अभी भी कह रहा हूं।
वो जब है ना जी, जहाँ मृत्यु वाले चैप्टर में लिखा है राहु बुध केतु आ मिले मौत गूंजेगी, उन्नीस सौ इकतालीस गुटका में भी लिखा है वो है जी।
कब
और प्रैक्टिकली देखा है मैंने कई कुंडलियों में, केंद्र में आ मिलते हैं, केंद्र खाली हो,
कब कब मिलेंगे कब? वो मंदा जमाना कब होगा? एक तो केंद्र में आ मिल गए, इसके अलावा
जब उनकी म्याद में भी,
हाँ यही तो कहना चाह रहा हूं, उनकी म्याद में भी ये मंदा जमाना होगा, राहु केतु का दौरा शुरू हो जाए। अब समझ गए
बुध का हो जाए चाहे,
हैं जी?
बुध का भी हो जाए चाहे चौंतीस पैंतीस साल।
देखिए किताब में सिर्फ राहु और केतु का बोला गया है।
प्रदीप भाई, जैसे बुध तीन और राहु ग्यारह हो और इसका अ, अरसा बयालीस अड़तालीस शुरू हो जाए, या दोनों का मुश्तरका पैंतालीस शुरू हो जाए, तो वहां पर भी
अरे भाई इतनी इतने गंदी ग्रह कंडीशन की बात क्यों करते हो आप?
<laughs>
<laughs> बुध भाई बेचारे में कुछ नहीं बचेगा, भगवान मेरे दुश्मनों को भी ऐसे ग्रह योग ना दे यार, ये बात मत कर, बहुत मंदा है भाई। इसमें बुध के उम्र में भी बहुत बड़ा घोटाला होगा और राहु की उम्र में आदमी में भी बहुत बड़ा घोटाला हो जाएगा, जो आप कह रहे हो। हम्म, हम्म। सूरज को बंदर माने तो बुध इसकी दुम है, पूंछ है। अगर बुध नीच हो तो केतु पागल कुत्ते की तरह मंदा, पागल कुत्ते की दुम ठीक से काम नहीं करती। अब समझिए, किसी भी जानवर की पूंछ उसके आचार विचार व्यवहार को प्रकट कर देती है। मैं बता देता हूं, मुझे जानवरों का बड़ा शौक है। जब सांड एग्रेसिव होगा तो वो पूंछ पीछे से उठाएगा और हिलाएगा। शेर जब किसी पे अटैक करेगा तो वो भी इसी प्रकार से करता है, लेकिन वो हिलाता नहीं है, ऊपर उठाता है। कुत्ता जब डर जाएगा तो पूंछ को छुपा लेगा और कुत्ता खुश होगा तो पूंछ हिलाएगा। अलग अलग जीव जंतु इस बुध का। हाथी जब खुश होगा तो देखिए सूंड को कितना हिलाता है, हाथी की तो सूंड है बुध, ऐसे समझ लीजिए। इनमें बहुत ज्यादा फर्क है। बुध के भेद को अगली पहली क्लास में ही खोल दूंगा। लेकिन अब एक बात कर लेते हैं बुध, लेकिन शुद्ध यानी प्योर बुध की बात कर लेते हैं। अगर बुध में दृष्टि आदि से किसी दूसरे का गिरह ना मिल रहा हो तब, क्योंकि अभी एक क्लास में एक व्यक्ति ने बोला था कि मैंने तो लाल फिटकरी का उपाय करवा दिया बुध के लिए, तो उस दिन मैं जल्दबाजी में बोल नहीं पाया, आज बोल देता हूं, वो ध्यान आ गया। लाल फिटकरी का संबंध नहीं है बुध से, बुध से है पारदर्शी सफेद फिटकरी का संबंध, जो कि शुद्ध फिटकरी होती है। जब बुध प्योर होगा तो किसी भी दूसरे ग्रह का यानी कि असर ना मिल रहा हो, तब सफेद पारदर्शी शुद्ध सी-, सीसा और शुद्ध फिटकरी होता है। और इस पर बुध पर जरा सा भी किसी दूसरे ग्रह का असर हुआ तो शुद्ध फिटकरी की पारदर्शिता, सफेद फिटकरी और शुद्ध शीशे की जो पारदर्शिता है वो समाप्त हो जाएगी। और इस बुध के आकार और बुध की गहराई का पता ही ना चलेगा, बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसलिए बुध को हकीकत में बहुत ज्यादा जांच परख कर उपाय देने चाहिए। इसीलिए सबसे पहले मैंने बोला बुध नहीं तो कुछ नहीं। एक बुध ऐसा गिरह है जिसपे हम सबको बहुत मेहनत, मैं हम का मतलब मैं भी कह रहा हूं, हम सबको बहुत मेहनत करने की जरूरत है, क्योंकि इसके कॉन्सेप्ट बहुत भयानक हैं। इस पे जितना बोला जाए कम है, और जितना ज्यादा बोला जाए तब भी कम है। उसका कारण है कि सभी ग्रहों को पढ़ने के बाद पंडित जी ने बुध को ज्यादा पोशीदा रूप में लिखा है, छुपे रूप में, मतलब कि बुध को खोलना इतना आसान नहीं है, मैं ये कहना चाहता हूं। लेकिन मैंने अच्छी कोशिश की है आप सभी के लिए। चलिए रिकॉर्डिंग को रोक देते हैं आज के लिए। कोई सवाल जवाब है तो दोहरा दीजिए।